रेफरल कॉर्ड लॉक इसलिए लगाने से आपको 20% का डिसकाउंट मिल जाएगा अच्छा मुझसे पूछोगी सर कौन सा जोइन करना चाहिए मैं यह कहूंगा कि यार आप 12 मंत का जोइन कर लो सबसे बैस्ट है सच्टा भी अच्छा भी इस आपसे पढ़ा दूं दिरे दिरे देखो इस आज की क्लास में आपको क्या क्या पढ़ाने वाला हूं अब हम कर देते हैं हमारे आज के सैसन की सुरुआत बिना एक वी मिनट का समय गवाए हुए तो मैंने यह सारे कॉशन्स आप लोगों को कई सा के कॉश्च की थी लेकिन जैसा कि मैं आप लोगों से वादा किया कि मैं 2019 मैं यहां पर 2019 2020 2021 के कॉश्चंस को करवाने की कॉश्च करूँगा तो रवी कुमार मुझसे दुआ सलाम करने हैं रितिका कह रहे हैं कि रोज में आपकी क्लास दिन में लेती हूं रात को नहीं पढ़ पाती हूं कोई बात ने लेकिन लाइव क्लास का अपना मज़ा है यार लाइव क्लास में आया करो है वाई गरीमा मज़ा ही अलगा जाता है लाइव क्लास का नम्मर 6 पढ़ना है यह कोशन मैं आपको इसलिए नहीं करा रहा हूँ कि मधु मक्यों का कॉषण है मैं एक कोशन आपको इसलिए कसे कर वा रहा हूँ क्योंकि इस कोशन के मात दम से मैं चारों अप्सुनों को आपको समझा वाला हूँ इसलिए मैंने ये कॉशन आपके यासर उठाया है क्योंकि हम आप्शनों के माध्दम से भी हमारे सिलेबस को पूरा करने की कॉसिस करेंगे तो आजाए गाइद एक बार वीडियो को लाइक कर दो जितने भी क्लास मैं बाद में देख रहे हैं उनसे भी कह रहा हूं मैं हुए आपको मेरा पड़ाई हुई बाते हैं जो मैं जिस तरीके से पढ़ाता हूं जो मैं क्लास आपके लिए फ्री क्लास एज फौन आया मैंने आपके और पूजा में की तारीफ की बहुत बढ़िया वेरी गुट चलिए गाईज सुबह दस बजे सुबह 10 एम मेरी अनेकेडमी स्पिसल क्लास होती है उस पर भी आया करो मदुमक्यों का निरत जो दूसरी मदुमक्यों के यह लगता है कि मदुरस कहां मिलेगा यह कैसा आती हो समू संचार है बड़ा सरल कॉशन है लेकिन मैंने यह कॉशन करवाया क्यों है ताकि मैं इन सभी आप्शनों को समझा सकूँ देखो मेरा ऐसा मानना है कि आज की जमाने म में क्या पढ़ना है यह जादा महत्पूर्ण नहीं है क्या छोड़ देना है उसकी समझ या अंडरस्टेंडिंग होना बहुत जादा जरूरी है इसलिए ही सातियों मैं आपको हर चीज समझा समझा कर पढ़ता हूं हम सबसे पहले जन संचार के बारे में बात कर लेते हैं कि मास कम्मुनिकेशन क्या होता है मास कम्मुनिकेशन जन संचार ऐसा संचार जो टीवी रेडियो आप करना रेडियो टीवी रेडियो के माध्यम से होता है यानि एक जगे से संचार जाता है और बहुत बड़ी संख्या में वो संचार फैल जाता है उसको कहते है सातियों जन स संचार क्या सात्यों उसको कहते हैं जन संचार कोई दिक्कत नहीं है तो उसको कहते हैं सात्यों जन संचार कहते हैं अगला होता है समू संचार किसी का मतलब क्या होता है समू संचार का मतलब होता है सात्यों जब मान लो कि आप यहां पर खड़े हो और यहां पर मालो जैसे कोई नेता जी का भासन जो होता है ना वो समू संचार होता है वहां पर सातियो एक व्यक्ति इतने सारे समू को अपनी बात कह रहा है वो समू संचार है अब यह कैसा तो अंतर व्यक्तिक और एक है अंतर व्यक् बताइए अंते व्यक्तिक और अंतर व्यक्तिक का मतलब समझा दीजिए आप मुझे कॉमेंट्स के माध्यदम से क्या इसका मतलब जानते हैं कोई अंते व्यक्तिक और अंतर व्यक्तिक का मतलब जानते हैं आप लोग और दोनों इस फॉन डिस पड़े हैं कॉमेंट्स देखूं तो किसमें देखूं मैं इपर मॉबाइल फॉन चार्ज में लगा दू ता कि कॉमेंट्स देखना सुरू हो गाइज यार मैं अभी मेरे दूसरे मॉबाइल में कॉमेंट्स देखने की कॉसिस कर रहा हूँ और वो जो मेंटा को एड आया था इतनी स्यांदार तरीके से वो उचहाल रहे ना भूके आदमी को खाने का अमन करजाता है स्यरी अजली गाहिट मतला अभी में क्लास ले रहा हूं तो क्लास के बाद में खाना कौँगा तो भूके आदमी को खाने का वश्यादा ऐसे ऐसाए और दिखाए जाते है कि आपको कि पूछे मत क्लास वाद हम होगी यह एड पहले देख जाते हैं यार कमाल है हाँ जन संचार में ब्राड कास्ट भी होगा बिल्कुल हाँ चले अंतर्वैक्तिक का मतलब क्या होता है अंतर्वैक्तिक का मतलब होता है जैसे कि दो या दो से अधिक दो या तो दो या दो से थोड़े से अधिक दो तीन लोग बात करते ना दो या तो से थोड़े से अधिक लोग अगर आपसमें बात करते हैं उसको कहते हैं अंते व्यक्तिक संचार अंते व्यक्तिक संचार का मतलब था स्वेम से बात करना औरे वही ओ मेरे भाई नेट जे आरे पर एक जाम पास करने एक बाद मैं सबसे पहले इस कूटी खरीदूंगी, बुलट खरो दोगा डुट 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 चलाओंगा, एकदम खुद से बात कर खुद खुद हो रहे हैं, वा, यूनिजिटी केमपस में प्रुमाल बिचा कर सोंगा दो चार मतलब नायक नाही का रहेंगे मेरे आगे पीछे एक दम नायक नाही काओं की लाइन लगा देंगे यह जो खुद से जो बात होती है ना इसको कहते हैं अंतरव्यक्तिक संचार दो या दो से अधिक बात होती उसको अंतरव्यक्तिक संचार बहुत बड़ी संख्या में बात होते हैं जिसको सम्मू संचार और बहुती लार्ज स्केल में जैसे टीवी रेडियो के मादन से जो संचार जाता है उसको मास कम्मूनिकेशन कहते हैं अब भास समझाई आपको गाईज अब आपको बास समझा गई उसको कहते हैं मास कम्टिकेशन सर बता दीजिए अभी सार मुझे मालूम नहीं है पहले सार हिस्सा थे संस्ता का अभी का मुझे आइडिया नहीं है अभी नहीं है मेभी सायर आप पॉलिटिकल साइंस के हमारे बहुत सारे सिक्षक हैं आप उनसे क्लास ले लीजिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं रहेगी बहुत सारे सिक्षक हैं बहुत सारे सिक्षक हैं आप उनसे पढ़ लीज होगा आप लोगों मैं वीडियो लाइक देख लेता हूं कम है अभी यार वीडियो लाइक कम है इसके उतलब कम लोगों को समझ आया है तो बताओ भाई कौन सा टॉपिक समझ नहीं लगा आपको पूजा कह रहे हैं कि मेरा नेट होगा तब मैं आपको कॉल करूंगी आपको थैंक बोलूंगी यह कह रहे हैं अंजु प्रदीप कुमार अंजु कह रहे हैं इस चीज़ को ओके वाई अंजु स्वीटी लेट आयो भाईया आप स्वीटी लेट आयो आपको जनसंचु संचार का पता नहीं लगा आपको यहापर मैं आपको एक चीज समझाऊंगा इसलिए चौधवे नंबर का कॉशिन करवा रहा हूं क्या बात है हमको भी खलातो भाई भूक लग रही है भूके बजनना होत गोपाला वो कहते हैं कि भूजे भूके बजनना होत गोपाला अभी खाना खाएंगे हम लोग भी चलिए आम संप्रेशन और कक्षा संप्रेशन में होने वाले संप्रेशन में सूचना एम विसेवस्तू के प्रक्रम प्रक्रिया को समझाएं देखो मेरा उदेश है यहां पर ऑचित संस्ता किसे कहते हैं गेट कीपिंग किसे कहते हैं विसेवस्तू सुदार क्या है और वन वे फ्लो किसे कहते हैं चार ओप्षनों को मैं आपको समझाते चलूंगा बटूरे खाके खुद भी बटूरे जैसा हो जाओंगा स्वीटी बटूरे खाके खुद भी बटूरे जैसा हो जाओंगा काविया क्या कह रही है काविया आईफन 14 लॉंच हो गया है कितने सारे लोगों ने आईफन 14 की डिमांड कर दी दिला दे दिला दे मुझे बुर्ज खलीफा कितने लोगों कर दे कि दिला दे दिला दे किरन कह रही कि हाँ चंदू मैं अच्छी हूँ कोई मुझे जानता नहीं था आर सब को अच्छा बहुत बढ़िया किया किरन बहुत बढ़िया किया किरन खुद के नाम से आ गई है स्वागत है किस किस ने मांग लिया आइफोन किसका सफीह शाएं सरे साथ यह गेट केपिंग का मतलब क्या होता है कि मान लो अभी हम जो यह देख यह क्लास्रूम यह क्लास्रूम है और यह सामान जगे मान लो सामान जगे कोई आपस में किसी भी तरीके से बात कर सकता है अग्रेसिव होकर मतलब थोड़ा हसी मलब किसी भी मलब और एंगल से बात कर सकता है लेकि जब क्लास में बात होंगी तो एक क्लास का जो वातावरन का नुसार बात होंगी यानि कि आपको हर चीज सलेबस का नुसार बतलाई जाएगी आपको हर चीज वो बतला अब बाउंडरी लगा दिया आपके लिए वोसे कहते हैं गेट कीपिंग चले गाई जान से जान से राधे राधे पूजा राधे राधे गरीमा सर मुझे पढ़ना है कैसे मिलेंगी क्लास चलो इस क्लास में कैसे मिलेंगे आपको क्लास ये मैं आपको समझा देता हूँ कि मेरी क्लास कैसे मिलेंगी ठीक है उसके बाद में इस कॉस्षन को पढ़ेंगे एक सेकंड मुझे एक मिनिट का समय दो एक मिनिट मैं आपको यह समझा देता हूँ कि भाइस साव हमारी क्लास पर लॉट कर हम लोग अब आप समझ गहे हो ना क्या बात हो रही है क्या क्या बात हो रही है हमको भी अतादो आप किसको मिल रहा है आईपॉन 14 किसको मिल रहा है रिंपी को मिल रहा है क्या बात है बाई बदाई हो गाई इस एडवांस में काव्या को मिल रहा है अरे बदाई हो भाई काव्या खूब बदाई हो आपको खूब बदाई हो खूब बदाई हो क्या बात है क्या बात है क्या बात है बुरुज खलीपा नहीं मांगा नहीं तो बुरुज खलीपा मिल आज कर गाना भी ऐसा बन रहा है कि दिला दो वो गाने नहीं इस तरीके से कभी नायक नाई का बुरुज खली पर मांगती है कभी फूल मांगू ना बहार मांगू तकड़े हैं यार अब आई-फॉन मांग नहीं है चलिए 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 बहुत बढ़ाई भाई काव्या अगर आपको आई-पॉन फोटी मिल रहा है तो बहुत बढ़ाई भाई आमको भी दिखा देना एक बार थोड़ा सा ऐसे कि क्लास में कि सर ऐसा दिखता है हम भी देख लेंगे ये प्रभू इसका अंसर दो पहले यार फिर और सब बात बात में करेंगे इसका सही अंसर दो सही ये साते हो सी दा करेक्ट आंसर है मैं समदा देता हूं कि सी आंसर हैं पर कैसे आ रहा है एक बार ज्यारेफ विजगे खुद खरीद यह पिर तो यार तीन मेंहें की सेल्री में आ जाएका अगर आपका ज्यार्फ हो जाएगा न तो ज्यारेफ की तीन मैंने की सेल्रीम आ जाए рок चाली साली साईर मिलेंगे आपको परमंद्थ तुमों चेले मेरे ग्यान का घड़ा तुम बहरते जाओ शाथीओ बहुत बड़ी आसाई जा रहे हुए एकदम ठीक है दिएयम अनुरूपातमक इसको समझाने वाला हूं। पिसले वाला कॉश्चन समझा दूँगो पहले इसको कर लो आप पिसले वाला समझा दूँगो पहले इसको कर लीजिए बहुत बढ़िया साइज आ रहे हो एक दम बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया सुमन कहने हैं कि सर क्या एर्पी एसिस्टनर प्रोपेसर की वेकेंट से आने वाली है बिल्कुल आने वाली है और साथ पहले आगे उसके एकजम बाकी अभी इसका सही और सरे साथ यो डी दा करेक्ट आपसर लेकिन यहापर डी को समझाने से पहले मैं यहापर और सब चीजों को समझाना चाहूंगा देखो मेरा ऐसा माना है पहले कोशन पर जान दो कक्ष्यागत परस्तिती में संप्रिश्ण करते समय नि बातचीत करते समय निमलिक्त में से कौन से उपागमों को सरवाधिक सही माना जाता है इसे कहते हैं साथियों बातचीत तदना भूती मतलब आपके जैसी अनभूती करना जैसे मैं अभी आप लोगों से कह रहा हूं दिलादे मुर्जे बुर्ज खलीपा वाला गाना आप लोगोंने बहुत सुनोगा यानि कि मैं एजे अपने आपको एजे इस्टुडेंट जाता हूं कि भाई कौन-कौन सी जगे पर आप लोगों की गलती आपकी हो जाती है तो कक्षिया का संप्रेशन में संप्रेशन करते समय निमलिक्त में से कौन से उपागमों को सरवादिक प्रियूगत माना जाता है और वो ऐसात्यों तदना भूतिक और प्रायोजन वादी प्रायोजन वादी का मतलब होता है कोई अबजेक्टिविटी उसके अंदर हो कोई एजेंडा क्या होता सात्यों कोई एजेंडा उसके अंदर चिपा हुआना चाहिए द्रड का मतलब होता है मजपूत और अनुरुपात का मतलब होता है कोई भी चीज को किसी साचे में ढाल हुआ एक प्रिकार से चलो पिछले कौशन को समझने की कह रही थी अडंगे बाजी यह कौन सा कौशन था या हाँ इस वाले कौशन को आप लोगों ने समझने के लिए कहा था चलिए कि देखो सिक्षा के संदर में मुस्कान आय हाय सर्मा गई क्या वो गाना आता है ना सर्मा गई क्या कि कख्षा सिक्षन के संधार में मुस्कान या ब्रकुटी किसे कहते हैं कितने लोग ब्रकुटी का मतलब जानते हैं आप मुझे समझा ब्रकुटी तनाव किसे कहते हैं का उपयोग जब एवाचिक संकेत के रूप में किया जाए देखो संकेत वाचिक और एवाचिक दोनों प्रकार से संप्रेशन होता है केवल ऐसा नहीं कि बातचीत केवल आप कहोगे शब्दों के रूप में तबी जाकर बातचीत होगी है वातचीक भी संप्रिशन होता है साथ contents किया है संकेत के मादम से अब आपने साथ कि लया नो की ये बात लेन जानेर flavored एक और गाना नहीं आता नहीं? कि नेनों के ये बात नेना जाने रहा है. मैं लोर नेना भी बात्व करते हैं, आपस में. विना बोले वे आंक Dop से समझा सकते हैं जीजों को. विहारी जी क्या कहते है इस सीथ को समझ लीजीए विहारी कहते हैं एक कमरा है बहुत बड़ा कि मान लो कि आप स्कूल में कोचिंग में पड़ रहे हो क्लास में पड़ रहे हो आपको लगता कि कोलेज में जब वहोते हैं प्रोफेसर की लेक्चर तो सबसे बड़े बॉरिंग होते हैं, कॉलेज लाइफ में सभी लोगों को प्रोफेसर के जो लेक्चर होंगे बड़े बॉरिंग लगते होंगे, लगते होंगे न सब को बड़े बॉरिंग लेक्चर यहां पर लगते होंगे यार प्रोफेसर के बॉ कि यह हमारा लेक्टिर बेटा यह हमारा नायक बेटा अब नायक का मं नहीं लग रहा एक लास में और नायक का भी नाइक निका निकभी रिजत हीजत के और शाथ हो जैसे नायक ने कहा चड़ गया रीजत खिजत उसको जोर ज़ादा खिजाने लगी चिडाने लगी कहत निटत रीजत खिजत और मिलत खिलत लजियात और जैसे दुबारा दोनों की आखें मिली लज्जा आ गई और भरे बहुन में करत हैं ने ननी हिसों बार आखों याखों में इसारा हो गया सब कुछ आखों हो जाता है इसे कहते हैं ए व्रुकति तना कई वार भार हम कोई कहता है किसी की तरह कहता है मुस्कुरा देता है दो उसका अलग मायना है इस साथ्य इसका भी अपना एक यूप है इसे कहां गया फंशलन जो शॉट्टरट्वूशन होते हैं तो ये साथ यो ये साब्दिक संकेत तो होई नहीं सकते क्योंकि शब्दों के द्वारा है नहीं इसलिए अब आई थिंक आपको ये बात समझ में लग गई होगी चलिए कॉशन नम्मर 39 का आप यहां पर सही आंजर देने की कॉशिस कीजिए सर किलिएर नहीं है कॉशन सर किलिएर है कॉशन ठीक है लाइक कितने लोग उनकी है भूल गे हो भाई इस सुबह 10 बजे याद रखना रहे है हाईयर एजूकेशन बढ़ा रहा हूं सुबह 10 बजे इस्पेसल क्लास में सुबह 10 बजे इस्पेसल क्लास को याद रखना 10 बजे अरे आसीस का तो काम ही तकड़ा है चेला हो तो आसीस हो वह एक नमबर यार ये जुमेटों वाले क्या चाहते है एड इतने आते हैं कि इनके पूछो मत जिसको नहीं भूक लगती है उनको भी लग जाती है देखो 39 का आंसर है ए सही आंसर क्या है ए आंसर है कक्षा संप्रेश्ण में अच्छा पूर अनुमान लगाना कठिन हो जाए तो पहले से थोड़ना बता सकता हूं में कि अंकित तिवारी क्या है सरीता क्या है मुझे नहीं पता आप लोगों से बात्चित करूँगा तभी आपके बारे मुझे जानकरी मिलेगी उस समय होता है जब विध्यारती के साथ सताई महला बहुत कम बात्चित होती है ना तो आप लोगो इनसे क्या बात होती तो इनके बारे मैं अनुमान लगा सकता हूं इनके बारे मुझे अनुमान लगाना मेरे आसान हो जाएगा लेकिन अगर मैं किसी से बात ही नहीं मेरी तो अनुमान लगाना कटिन हो जाएगा इस प्रकार के कॉश्चन से साथ हो वो भी यहां पर सही आगे ओके मैंना तेरे सराइम न्यू इस्टुडेंट जोती आज कितने सारे लोग वो इवेंट वाले वीडियो से आये हैं आज की क्लास में कितने सारे लोग वो इवेंट वाले वीडियो से आये हैं इवेंट चल रहा था ना आज आट बज़े उसकी वीडियो से कौन-कौन सी लोग आये हाँ higher education पढ़ा रहा हूँ भाई में आंसर आने लग गया है आंसर है सही आंसर साथ है दी यहाँ पर दी आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही है 42 का ही समझिए सिक्षक द्वारा कक्षा में छात्रों को दिये गए आरंविक संदेशों में अन्ते क्रिया इस्तापित करने के लिए महत्पूर्ण होना आउशक नहीं है अन्ते क्रिया देखो भाई शुरुवात में जब हम बातचीत करते हैं आप लोग क्लास का इंट्रोडेक्शन हो जाए आज बताओ क्या नाम है आपका कहा के रहने वाले हो उससे सातियों हम एक दूसरे को जान पाते हैं तो यह सातियों गलत है संप्रेशन प्रकिरिया का आप एक चक्रत अधिक नियंत्रन का नीतार चात्रोडव अधिकम का साप एक चकर अधिक नियंत्रन होना है वहला आप पढ़ लीजे मैं जल्दी जल्दी पढ़ दिया है इसका सही आनसर है यह जो मैंने आपको पहले भी समझा दिया था सुबह दस बजे अनकेडमी एप पर फ्री क्लास होती है रोज आओ करो कॉर्चन नमबर फोर्टी थ्री चेले लाएंगे क्रांती स्वनम दिभी का स्वागत है कि ओ मैं गॉट कि सुबह 10 बजे वाली क्लास मा जाएगा रोज रहा हम लोग हमारी क्लास देख फिक्स है जो मेरी फ्री क्लास है ना फ्री वो 10 बजे और 10 बजे दोनों 10-10 बजे मदा आता है दोनों से मैं उसको 9 बजे भी कर दूँ पर सुब मुझे पता आगे सर्दी आ रही है सर्दियों को दिनों में आप 8 बजे उठोगे 9 बजे तक आपकी नाने की इमत नहीं पड़ेगी और 10 बजे आप थोड़ा से तयार उपाओगे इसलिए मैंने उसको टाइम चेंज नहीं किया सुबह 10 बजे रख दिया मैंने मुझे पता नहीं उठोगे आप सर्दियों में अनकैडमी एप से मिलेगी आपको मेरी किलास हाँ एक काम कर सकता हूँ मैं उसको चला कर बता सकता हूँ क्यों कैसे मिलेगी आप सालिनी मैं घरी हूँ बेटा सई आनसर है सात्यों एक गलत है और आर्या पर सई है एक सप्ता में एक बार नाते हैं सर्दियों में अरे यार बहुत वड़ी है ये अर्जित समता है तो यह गलत है यापर और यह आपर सही है काव्या नहीं नाती है ये एक वीक में नाती हूं में ए प्रभ विव नाते नहीं हो आप लोग सर्दियों में दिल्ली में बहुत तगड़ी सर्दी पढ़ती है बहुत तगड़ी सर्दी पढ़ती है दिल्ली में इसलिए कावया नहीं नाती है 44 और बहुत से लोग ऐसे हैं जो नहीं नाते हैं तो जाद अच्छे लगते हैं के बार आपने नहीं नाया और जब जाद अच्छे लगते हैं नाने के बाद ऐसे हो जाते हैं बिल्कुल नहीं नाते हैं तो जाद अच्छे लगते हैं मजा कर रहा हूं ऐसा होता नहीं है भाई जोति प्रति दिन पांच बजे इसनान करती है अरे बाप रे सर्दियों में एक होता कार्तिक नाना आप में से कितने लोग कार्तिक के माह में नाते हैं करतिक नाना जिसे कहता है कितने लोग नाते हैं करतिक कितने लोग नाते हैं स्वीटी नाती है जब मेरा बिलकुल नहीं जमता जकती नौ बजय नाएगी कहासे इतना काफी है 60 मिन्ट में तो गर्दा उड़ा देंगे रभी अंकित तिवारी मुझे सुना रहे अंकित भाई क्या बात है यार बोलना क्या लिख रहा है कमेंट में कित अंकित कुछ बोल अरे तो कॉमेंट करो बेटा क्या है आपका पुराना कॉमेंट मुझे मिल नहीं रहा है मैं देख रहा हूं वैसे तो डूड़ना पाड़ी सर मुझे बता दो तैयारी करनी है ताकि मैं अगले एक्जाम में एक्जाम में फॉरम डालकर जयारफ किलियर कर दूँ बेटा नई अगले एक्जाम के लिए हमारे अनेकेडमी पर नहीं ने बैच स्टार्ट हो गए अंकित अनेकेडमी पर जाओ और ल लॉकेस 11 कॉड लगाकर लॉकेस 11 कॉड लगाकर अनेकेडमी जोइन कर लो आपको डिसकाउंट मिल जागा 20% का डिसकाउंट चल रहा है और साथियों आप फटा फट से क्लास देख लोगे जोट बोल रहे हैं बहुत सारे लोग कि पांच बजे ना ते सर्दियों के दुन हमें पांच बजे नहीं जा सकते हैं चलिए चलिए 46 को मैं करवाने जा रहा हूँ इसका रीजन है कि मैं आप को इसको भी समझाऊंगा इसको भी इसको भी साविस सीजों को समझाऊंगा इस चलो चलिए सर आप बिहारी तो है बट बिहारी जैसी बात करते हैं आप सर बिहारी तो है अरे क्या लिख रहे होगा नहीं मैं मेरे बहुत सारे मित्र बिहार के हैं मैं रहता हूँ दिल्ली में इस समय डेली में रहता हूँ यहीं सेटल्ड है मेरी फैमिली वैसे हम लोग बेसिकली राजस्तान के रहने वाले हैं लेकिन मेरे फादर की यहीं जॉब है और मा सब लोग यहीं रहते हैं मेरी पढ़ तो यहां पर क्या है कि अधिकारी से अधिनस्त की सूचना प्रवा को क्या कहेंगे इसका 46 का आपको सही आंसर देना है इसे कहते हैं साथ हो अधोगामी संचार इसे कहते हैं डाउन वर्ड कमुनिकेशन अधोगामी संचार देखो अधोगामी संचार का मतलब क्या होता है इधर देख समझेए कि यह मालो स्कूल का कोई प्रंसिपल है यह मालो कोई प्रंसिपल है और यह बहुत सारे सिक्षक हैं तो जब प्रंसिपल सिक्षकों से बात करता है तो उस प आदिकार के संचार को अधुगामी संचार कहते हैं मालोई सिक्षख एक ही के चांटेगिरी के लोग आपस में बात करते हैं तो उसको ओर्दवाधर संचार कहते हैं, ओपचारिक संचार का मतलब होता है कोई काम जैसे ऑफिशली रूप से किया जाता हो जैसे अभी मैं आप से कह रहा हूं कि आने केडमी पर 20% का डिसकाउंट चल रहा है यह आपचारिक संचार है क्योंकि अधिकारिक रूप से किसी ब्रैंड या किसी कमुनिटी या किसी सरकार या किसी बॉडी के विहाब पर मैं यह कि देखो अगर आप एक्सरसाइज करते रहोगे तो खुस रहोगे नींद नहीं आएगी स्वस्थ भी रहोगे मस्थ भी रहोगे और जैहिंद भी कहते जाओगे उपर की यह आपने यह उपर की और समझ लिया उपर कमल नीचे से अगर कोई उपर बात की जाते हैं जैसे नीचे के करमचारी अगर उपर के अधिकारी से बात करते हैं तो इसको अप वर्ड कम्मुनिकेशन कहते हैं क्या कहते हैं अप वर्ड कम्मुनिकेशन कहते हैं इसको चलिए इसमें चारों उप्शनों को आपको समझाने का प्रियास करूँगा चारों उप्शनों इसको भी इसको भी सबको वेकेंसी कब तक आ जाएगी कोई अभी पुरानी एक्जाम होने वाली है वेकेंसी नई सरकार चेंज होने वाली है आपको पता है राजिस्तान में चुनाओ आने वाले हैं तो कोई भी सरकार होती है मौजूदा हो चुनाओ के टाइम पर वेकेंसी निकालती है तो आप जरूर से डेम शौर वेकेंसी आने वाले रास्तान में हरे कि अरे किशना हरे हरे चले साथ भाव बोदक संप्रेशन किसके द्वारा प्रेरित होता है बात वरी इमोशनल कमुनिकेशन की इमोशनल कमुनिकेशन की यहां पर बात हो रही है तो थोड़ा ध्यान दैरिये के साथ करना इस कोशन को हारे हारे संभू संभू अरे भाई जिनको किलियर नहीं दिखा उड़ता हो क्वालिटी बढ़ा लो यार किलियर नहीं दिख रहा किलियर नहीं दिख क्वालिटी बढ़ा लो ना दादा हो फोटी एट में आप लोगों ने सही आंसर दिया है और यह साथ यह उग्रता क्या है उदासीन उग्रता इसका मतलब समझें दुखी होकर मुझे मुझे पानी पीने का सौक नहीं पीता हूँ प्यास उजाने को यह क्या बात है उदासीन उग्रता क्या मतलब नहीं यहाँ पर है कूट लेखन एनकोडर व्यक्ति की विशेष्टाएं अब एक बात समझो कि पहले के समय में एक होता था संदेश वाहक क्या होता था संदेश वहाग को संदेश लेकर जाया करता था पहले संदेश वहाग को दूथ को संदेश ऑगते थी अब पहले के टाइम पर क्या होता था कि जिस प्रकार से संदेश सुनाया जा रहा है भाई आप जमाना बदल गया यार अब आप वाटसेप के जमाने में रह रहे हो कुछ भी किसी को अडंग बढंग लिख दिया और बाद में डिलीट कर लिया आज गल तो ये भी पता नहीं लगता है कि वाटसेप पहले तो पहले तो ऐसे डिलीट नहीं करने देता था वाटसेप मेसेज को बाद में 15 मिनिट आ गया 15 मिनिट के बाद में डिलीट कर लो अब साथ कई दिन बाद में भी आप डिलीट कर सकते हो अपनी कई हुई बास से मुख कर सकते हो तो पहले क्या था पहले क्या था साथ एक संदेश वाक हुआ करता था जो लोग थे जैसे नाईका जैसे नायक परदेश में कमाने गया है एक होता था परदेश परदेश अब परदेश का मतलब है भारत के अंदर ही एक जगे से दूसरी जगे जाना परदेश कहलाता था पहले अमालो कोई नायक है वो परदेश कामाने गया है और उसकी नायका विरह में मरी जा रही एक दम विरह में चूर है तो और क्या करेगी एक संदेश वहाग को बुलाएगी और संदेश वहाग के समने अपनी बात को कहेगी कैसे कहेगी जहां उसको रोना हो रोएगी सिसकेगी फ यो संदेश वाहक है जब भी नायक के पास जाएगा परदेश में तो उसी तरीके से कहेगा जिस तरीके से नायका ने रोते हुए या हसते हुए कोई बात कही है उसी भाव बोध के साथ कहेगा उस बात को तो यहाँ पर क्या है एनकॉडर का मतलब है जो भी व्यक्ति है जिसे मैं इस समय क्या हूं, एनकॉडर हूँ, तो लेकूट लेखक एनकॉडर के व्यक्तित की विसेश्था बतलाता है, तो यहाँ पर सात्यों आपके व्यक्तित के आदार पर है, कि आप emotional हो या नहीं है, दो परकार की चीजे हैं, तो इसलिए सात्यों यहाँ पर 48 का सयान सा देना, क्या क्या बात हो गई भाई, तामर पत्र लिखा करते थे पहले, मूसा मार कर भी लिखा करते थे, मूसा चुवा मार कर, चुवा मार कर भी पत्र लिखा करते थे, यह भी मत भूलो, जमाना बदल गया है यार इनसान वो ही है स्वीटी किरन लो मैं भी लगा लू चसमे तुम चसमे लगाने की बात करते हो तो लो नहीं क्या हो गया हुँ नहीं कौन गुसा हो गया भाई अरे भाई पूछो मत यार पहले वो आपने देखा नहीं 10 रुपे के रिचार्ज कराती थी नहीं का 7 रुपे और कुछ पैसे मिला करते थे भाई साब एक महीना चल जाता था अब देखो महेंगाई पर महेंगाई कितनी जाता पहले 10 रुपे के रिचार्ज को सिर्फ मिस्कॉल के काम में लिया करती थी नायक या नायका हैं मिस्कॉल के काम में लिया करते थे यह सोच लो आप और हमने ऐसे भी नायकों को देखा है जब पूरे दिन फॉन को ओफ ही नहीं करते थे पूरे महिना चल जाता था भाई पूरे महिना निसा कह रही है कि सर मैं अभी आपकी अनेकेडमी पर मैथ की क्लास ले रही हूँ सच में आप इतना अच्छा पढ़ाते हैं कि शब्द नहीं है बोलनी के लिए ये निसा कह रही है सर 6 रुपे 90 पैसे मिलते थे अरे भाई सागर तुझे ज़्यादा पता है यार क्या बात है छोड़े भाई 10 रुपे के रिचार्द भी बड़ा कमाल कवा करता था और आप देखो हाँ चंदा सही है आज गल तो मच्छरों में बहुत खून होता है चले आए अभी एक बर समझ लोगी इसको समझ लो भाई संके इसका मतलब क्या है यह होता है यहां एक होता है और यहों जो संदे संसय को लिख लिख रहा है बर्ब अले आज अरहा तकल मच्छुरों में ले ने वे बहुत खून नि्कलता है भाई देखे मच्छ भी तने मोटे मोटे किसी के मारने से नाम रहे हैं आज करके मच्छर खतरनाक कि बड़ा अच्छा लगता है क्लास में कोई किन्नू किरन का नाम किन्नू कर दिया स्वीटी का नाम सीटू कर दिया कावया का नाम केवी कर दिया आरे वाँ भाई वाँ क्लास में दोस्ती बहुत करवाता हूं मैं आप लोगों के आपस में दोस्ती खुब करवा देता हूं मैं आप लोगों की कूदजा ये कूदजा ये कूदों के नहीं जब तक पार पड़ेगी नहीं कूदजा रभी कूदजा उन्नु आ गई ये हे बाई जै हो तारे देवियो जै हो इतना घहरा प्रेम इतना घहरा प्रेम कि देखा नहीं जा रहा दोस्ती हो जाली चलकी चलिय चलिये चलिया सकारात्मिक का प्रिणाम नंश्य क्या होता है कि करेंद कभी हो ई नहीं सकता समर्पन कभी हो inclusion अनू नहीं विन्य यानी यह चीजूते शाहती है अनुने विने होता है तो इसको समझाओंगा मैं आप लोगों को चलो ए निये संदीज क्या होता है मौकी क्या होता है मोकी इन तीनों को समझाओंगा चलो ओ भाई बंदू वो सुबह 10 बज आया करो अने केड़ी में फ्री क्लास होती है सुबह 10 बज सुबह 10 बज फ्री क्लास होती है उसमाया करो क्या कह रहा है चेला भी ने ए मौकिक संदेज समझा दूँगा कौसर गरो आप पहले मौकिक संदेज इस का यह सा ain answer यह सीज़दा करेक्ट if जब मोखिक तथा यह मौकिक संदेश परस्त पर व्रोधी हो तो यह कहा जाता है कि यह दिकांज लोग किस पर विश्वास करते हैं यह मौकिक गए हो या किसी ऐसी संस्ता में गए हो वहां के करम चारी ने आपके किसी काम करने से मना करते हैं कि जा सिम्रंजा की अपनी जिंदिगी जी ले मैं नहीं करूंगा एक काम तो आप यह कहोगे बैंक में किसी प्रकार का कोई लंच नहीं होता है बैंक की नौकरी में ओफ नहीं होता है तो आप कहोगे कि लिख लिख कर दे दो कि तुम ये मेरा काम क्यों नहीं कर रहे हो लिख कर दे दो तो आपको और लिखी बात पर ज्यादा बरोसे करोगे ऐ लिखित बात के उपड़ यह मौकिक संदेश में उग्र संदेश का मतलब होता है किसी को जगडे में दमकी दे देना कि बेटा सुदर्दा नहीं तो तुझे मुर्गा मना दूँगा मौकिक संदेश वर्चुल मैसेज और एन यह में समझेज रेंडम हम लोग किसी को मैसेज कर देते हैं क्या बात हो गई भाई चले लंच टाइम नहीं होता है पायल पायल नहीं मैनेजर क्लास में देख रहा है ये मैनेजर के पास मेरी येस्वाली क्लास का कहा से क्या मिल गया भाई मैनेजर πायल मैंता मैनेजर हो रही है मैं नहीं होता है लंच टाइम बैइंक मनी होता जाते मेरी जान करिये बैंक में कि आप करके चेंज करके की होगया है लल्लन टॉप गुरुजी हैं हम लल्लन टॉप गुरुजी हमारी लल्लन टॉप ट्रिक चलती है तो लल्लन टॉप गुरुजी हैं हम चलिए लल्लन टॉप लल्लन टॉप ट्रिक से लल्लन टॉप गुरुजी के नाम से पिछले दो साल से पॉपूलर हैं तो तो नए बच्चे होना आप लोग तो ये वाला क्वेशन करिए जगड़े के टाइम बोलते हैं कि कोई मेरा बाल भी बाका नहीं कर सकता जगड़े के टाइम तो पता ने क्या क्या बोलते हैं भाई जगड़े के टाइम तो पूछो मत नूरी आजाईये भाई साथ फड़ापट से आजाईये ज्यादा लेट मत हुआ करो यार मेरी किलास में आप लोग लेट हो जाते हैं तो मुझे मज़ा नहीं आता बी कक्षाब में विद्यारतों को सम्मुदित करते समय अध्यवक द्वारा ध्यान में रखे जाने वाले मैत्वुन तत्यों को चिन्नित करो सानिद से नहीं बचरा पुनवर्ती से बचना लेकिन वाक स्वारा घात यह है इस तिर भाव बंगीता हो तो बिलकुल नहीं होनी चाहिए आपको हमेशे अपने हातों को पैरों को ऐसे मलब हातों को एक्सन के माध्दम से आपको समझाना पड़ता है तो भाव बंगीता नहीं प्रभावी संप्रेशन में आउरोध क्या है वाक्षवारा घात का मतलब होता है जैसे बोलते हो ना उतार चंडाव वाली बात बात चीतों में चलिए गाईज चलिए गाईज आए जाले गाईज 56 का सही आंसर दीजिए इसमें आ गया सात्यों ए आपर बिलकुट सही है कि नीती प्रवचन निर्णे परकोना और सांतोना प्रदान होना ए यहाँ पर बिलकुट सही आंसर नीती प्रवचन निर्णे परकोना और सांतोना टिपनी प्रदान करना ए यहाँ पर बिलकुट भी कता ही करेक्ट आंसर यहाँ पर 2016 में आंसर आ गया है यह मैं आपको सारा समझाऊंगा कि माइंड मैपिंग क्या होता है साठकान समझाऊंगा सागर कह रहे हैं कुछ अमारे गाह में कुछ लोग अपने आपको सिकंदर कहते हैं लेकिन उनके माता पिता उनको बंदर कहते हैं सागर कहरे हैं बात को बहुत बढ़िया वाई झाल पित्व कावब लोग मैं कुछ आपको साथर कहते हैं वाई रग्दोन आपको साथर को साथर कहते हैं विचारों के गतिसील पैटरन के सुरुवात के लिए कक्चा संप्रेशन का केंद्रे मिंदो के रूप में प्रियोग क्या कहलाता है साथ का सई आंसर आपको देना है क्या कहते हैं मस्तिक्स चित्रन क्या कहते हैं मस्तिक्स चित्रन याने की माइंड मैपिन कई आप लोग नहीं समझ लेते हैं किसी के माठी में क्या चल आपने पहले पहले क्लास हुआ करती थी एक्चाम प्ञाद है आपकी पहले आपकी पहले इसकूल में अर्द्रवार्शिक वार्शिक Jetzt नहीं हुआ करती थी उस समय ठीक के है कि हम भी आा माइंड में क्या चल रहा है माइंड मैपिंग कहते हैं कि इसको केंद्र बिंदों की धान रखे टीचर्स माइंड मैपिंग करते हैं कि यह 61 कॉशन का कॉशन देना जरूरी है क्या वाद संदीप पाथग चलिए गुडिविनिंग गाइज गुडिविनिंग वानी के बजाए आवाद के पहलों को जाना जाता है 61 का सही आंसर देना है सी आंसर है पराबासा के रूप में पराबासा का मतलब क्या होता है कि जब भी हम बात करते हो शब्दों के बीच में जो उतार चंडा होता है बातों के बीच में जो उतार चंडा होता है उसको कहते हैं पराबासिक क्या कहते हैं कभी हम शब्दों को धीरे बोलते हैं कभी हम शब्दों को तेज बोलते हैं ऐसे इनको पराभासिक ऐसे है किसे कहते ऐसाथ ती पराभासिक वैसे यह बताओ ग्यार्यatore्ठ यह दस बजे के टाइम आपको लगता कैसे पराबासिक का मतलब यह होता है शब्दों की बीच में उतार चंडाओ रखते हैं उसको कहते हैं पराबासिक है कि अभार्सा के रोप में आप अपनी बॉदी लेंग्वेज शब्द अपनी बॉदी लेंग्वेज होते हैं यहातों का है सारे से समझारहा हूं यह कर रहा再 कर रहा हूं इसे कहते हैं सारे कहा ने सक्णड conferral वह आप लेंग्विज कहते हैं, बॉडी लेंग्विज कहते हैं। लेंग्विज कहते हैं। अरे बापरे, क्या बात है, क्या बात है, बिलकुल आ गई भाई। पिटना थोड़ी ना हैं। यह नहीं आई ऐसा कह दूँगा तो मतलब अच्छी बात नहीं है नहीं। कक्षा संप्रेशन के संदर में मनोवर्ति और कारियों के परकेटन को किस रूप में समझा जाता है। 63 का सई आंसर आपको देदी विए। मनोवर्तियों को आप कोई चीद करते हैं इसको एशाब्दिक रूप से समझा जाता है। चले काईज। एशाब्दिक का मतलब होता है कि जिसमें शब्दों का प्रियोग नहीं होता है। सबसे पहले सिखाना चाहूंगा। साथ यो कभी-कभी जो चीज हमको बहुत सरल लगती है वो बहुत कामकी होती है। और उसको हम इग्नोर कर देते हैं और उसको ना पढ़ते हैं ना उस पर जीवन पर ध्यान देते हैं। और वो ही चीज हमको कई बार बहुत बड़ा नुकसान उठा कर देती है। तो सबसे पहले मैं आपको ABCD सिखा रहा हूं। देखो मैं हमेशा जब मैच पढ़ाता हूं एक बात कहता हूं। मेरी क्लास में कोई भी विद्यारती A से लेकर Z तक उसको ABCD आनी चाहिए और एक से लेकर 100 तक उसको गिंती आनी चाहिए। बस इसके अलाव और कुछ भी आनी कि उसको जरुत नहीं है। इन सब में बेडापार हो जाएगा। तो चलिए उमीद है आप सब को याता होगा। सबसे पहले अच्छे बच्चों की तरह अच्छे दोस्तों की तरह आप इनको याद करो। मैं मानता हूँ आपकी नजरा में बिल्कुल सरल है लेकिन ये चुटकियों में याद होना चाहिए ऐसे। A आता है एक नमबर पर, B आता है दो नमबर पर, C आता है तीन नमबर पर, D आता है चार नमबर पर, A आता है पांच नमबर पर, और F आता है छे नमबर पर, इनको हमको याद करना है, अब इसको हम कैसे याद करेंगे, इनको हम देख लेते हैं, देखो, आपको यहां तक तो वैसे भी आता होगा F तक तो अरे सब को बता है B2 नमर यहां तक तो वैसे भी आता होगा याद करने की जरूती नहीं है आता है ना उसके बाद मैं G7 G7 नमर पाद G7 की मिटिंग होती है G7 कंट्रियों की मिटिंग होती है G7 H8 I know I know I know पेटा मैं जानता हूँ I know मैं जानता हूँ तुमको कितने बड़े हो तुम I know G10 G10 K11 L12 M13 और N14 इनको ध्यान रखना हमेशा बहुत मोष्ट हैं M13 नमबर पर आएगा N14 नमबर पर आएगा O15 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 आपने वो डायलोग सुना होगा ने O15 नमबर पर P16 Pकर्स हो गया क्या Pकर्स हो गया दूद Pकर्स हो गया P16 आप क्या समझ रहे थे ताडी अरे ना यार दूद Pकर्स हो गया Q17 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 R18 S19 T20 U20 V 22 W23 X24 Y25 Z26 रटलो रटलो इनको एक बार अच्छे से एक बार और पढ़िये गाई पढ़िये चलिए एक बार और पढ़िये मेरे कहने से अब ये है सात्यों उल्टे ABCD एक दूसरे के उल्टी लिखी हुई है अगर आप जान दोगे A के उल्टा Z लिखा हुआ है जैसे एक नमबर पर A आता है इदा देखिए एक नमबर पर A आता है तो सात्यों सबसे अंत में 26 नमबर पर Z आता है तो A का उल्टा Z अब हमारे भी हमने इसकी ट्रिक बनाई थी जब हमारे मास्टर जीन हमको सिखाया था उसमां अजरुद्दीन तगड़ा पलियर था उनके नजर में उनका फैवरेट रहा होगा जैसे आपका कौन है आपका फैवरेट खिलाड़ी कौन है मैं सबसे पहले अपना बता देता हूँ मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आर्दिक पांड़ा है हाँ पहले मुझे सवरोगामली बहुत तगड़े पसंद थे फिर मुझे यूराज सिंग बहुत तगड़े पसंद आए और अब मुझे आर्दिक पांड़ा इसके अलाव कोई पसंद नहीं है अब आप नाम लेने की जरुरत नहीं है बट आप अपना बताओ आपको कौन पसंद है हाँ एक लड़का है सूरिया अभी कापी अच्छा खेलता है वो भी बहुत शानदार के लाड़ी है आप अमना क्या है उस समय हमारे टीचर को क्या जरुदीन पसंद होगे जैसे एका उल्टा जैड अजरुदीन उल्टा बना लो जैड अजरुदीन CX 6R DW दूदवाला लिख लो इनके आगे इसके आगे लिखो आप लिखते जाना मैं लिख रहा हूँ AZ अजरुदीन BY बाई बाई CX 6R DW दूदवाला EV एवरीडे FU GT रोड Grand Track रोड किसने बनाय था किसने बनाय था एक बहुत ही महान सासक हुए थे किवल 5 साल राज किया था भारत में उन्होंने लेकिन उन्होंने बहुत शानदार शानदार काम किया जिन में से Grand Track रोड भी एक है नाम बताओ कॉमेंट्स में हुमायू को हरा कर उसने पास साल के लिए भारत पर राज किया था सुल्तार मना था भारत का और वो है सेर सा सूरी H.S. हाइ सानिया H.S. हाइ सानिया I.R. इंडियन रेल्वे बोलो इसको इंडियन रेल्वे J.Q. एक हीरोई नहीं जेक्लिन फर्णाडिस उसके नाम पे से J.Q. याद रख लो के पी कफिल के नाम से याद रख लो L.O. लव याद कर लो या फिर मेरा नाम याद कर लो, लोकेश, MN, मन याद कर लो, यानि कि आपसे लिंक बिठा लो, क्या साती हो, लिंक बिठा लो यहाँ पर, कभी आपसे Z का उल्टा पूछ लिया जाएगा A, कभी A का उल्टा Z पूछ लिया जाएगा, कभी E का उल्टा V पूछ लिया जाएगा कभी V का उल्टा E पूँच लिया जाएगा कभी K का उल्टा P पूँच लिया जाएगा और कभी K का उल्टा P पूँच लिया जाएगा P का K पूँच लिया जाएगा एक बार पढ़ लो ये चीजे बहुत काम की हैं अगर आप मैत की तैयारी करते हैं तो ठीक है guys, सब के comments देख रहा हूं मैं, एक वेक व्यक्ति के, पर comments देख ही रहा हूं के वल मैं, आगे बढ़ें, सबसे पहले, अक्षर, number और letter series को हम लोग शुरुवात करने वाले हैं, किसी करने वाले हैं, number और letter series की सुरुवात करने वाले हैं, तो इसमें कई type के questions आते हैं, एक type के questions इस तरीके से आते हैं, तो सबसे पहले, इस question के अलावा, एक इस type के question आते हैं, पिर इस type के question आते हैं, प सबसे पहले हम इस कॉशन को पढ़ेंगे अब यहां पर क्या दे रखा है ज्यान से समझो देखो एक जोड़ा यह दे रखा है एक जोड़ा यह दे रखा है एक जोड़ा यह रेक जोड़ा यह अब यहां पर क्या होता है इनके बीच में इस जोड़े के बीच में संबंद है व चलिए गई, ज्यान से पढ़िए मैं थोड़ा समय दे रहा हूँ, आप सौल कीजिए बेड़ा ध्यान से, ट्रिक मैं सिखा दूँँगा, आप लोग जिनता ना गरे, आप मैं से बहुत सारे विद्यारतियों ने सई आंसर दिया है, देखो आप मैं एक कह रहा हूँ कि अगर आप आंसर देती हो ना पहले देखो, एक और फिर लिखा करो, आप A, B, C, D, जो भी लिखना चाते हो, ठीक है, तो कौशन नमर एक का अगर मैं आंसर की बात करूं, तो क्या है साथ यो, V, I, J, अभी लिंक कैसे बठाया है, इस चीज़ का हम लोग यहां पर ध्यान देंगे, अब यहां पर क्या है कि देखो इनक का सम्बंद U से है, E का सम्बंद G से है, और F का सम्बंद H से है, यानि कि जिस गती से T U बदल रहा है ना, उसी तरीके से आगे चीज़े बदलती जाएंगे, लेकिन यहां पर मैं आगर फॉर्मूले की बात करूं, ट्रिक की बात करूं, तो क्या करें, तुम अंतिमंग पक एच कितने नमबर पर आता है, मुझे यह पता है, F कितने नमबर पर आता है, F आता है साथ यो छे नमबर पर, और H आता है आठ नमबर पर, इसका सीधा मतलब क्या हुआ कि इस F में और H में क्या है, प्लस दो हो रहा है, क्या हो रहा है यापर, प्लस दो हो रहा है, अब हम क क्या करेंगे इस एच में दो जोड़ देंगे अब यह हमारा आठ पर है इसमें दो जोड़ देंगे तो आठ रब दो कितना हो गया दस हो गया अब मैंने आपको याद कराया था जे दस J आता है दत नम्मर पर तो इसका अंती मंग कितना आ जाएगा J आ जाएगा तो J किसमे है इसमे है और हमारा आंसर हम मान लेंगे अब लेकिन समझने वाली बात ये है कि हम इन शब्दों से भी आगे का मिलान करेंगे और करना चाहिए अगर सौट में बतला हूँ तो सिरफ हमको J निकाल लिया और J हमको आप्शन में मिला लिया और हमारा आंसरा जाएगा आगे बढ़ते जाएंगे तो चीजे हमको याद होती चले जाएंगे दैरिये के साथ किलास में बने रहो हम अगले कॉशन में और बहतर सीखेंगे चलिए इसको सौल करने की कॉस्टिस कीजिए आगग मजा रहा है गाइज कलास में अच्छा लग रहा है क्या अगर अच्छा लग रहा है तो लाइक कर दो सब किसाद अगर अच्छा लग रहा है तो लाइक कर दो सब किसाद कॉमेंट्स पर ज्यादा ध्यान मत दीजिए आप लोग सिरफ कॉश्टन करने पर ध्यान दो मेरी क्लास में एक दूसरे से कोई बात नहीं करेगा एक पहली बात जादा से जादा कॉपी पैन निकाल कर कॉश्टन सौल करेगा अनरगल बे फिजूल टॉपिक के अलावा कोई सवाल नहीं पूछेगा क्योंकि टॉपिक के अलावा अनरगल सवाल पूछेगा तो मैं ध्यान बटकता है क्लास में से इसलिए भी फोकस फोकस करो टार्गेट पर ये सब्द हिया का कर लिजिए जल्दी भाजे नहीं किसे ब्रगार की कर लिए कि अब बेडम वाइट पर अब बी का कैसे देखो एक बास समझा देता हूं बी कैसे जल्द बी कैसे यहां पर बी आंसर कैसे कि देखो जिन भी दोस्तों को सस्क्रेप्शन लेना है वो जल्दी से जल्दी जोइन करो क्योंकि अभी बहुत ही तगड़ा उफर चल रहा है आप लोगों को पता ही होगा आप तो एक कॉड याद रखो एल ओके एस एच डबल वन इस कॉड से आपको 25 प्रतिसत का डिसकाउंट मिल जाएगा अब बी आंसर कैसे है ये मैं समझा देता हूँ जो भी साथी मुझसे बात करना चाते हैं मैं इस क्लास में फिर से बोल रहा हूँ जो भी साथी बंदू मुझसे बात करना चाते हैं वो एक टेली ग्राम चैनल जोइन करो जिसका नाम है डॉक्टर लोकिस वाली एन अकेडमी मैं दिखा देता हूँ रुको हॉल्ट रखो थोड़ा सा आईए अब बी आंसर कैसे है इसका हमें एक बार पता लगा लेते हैं बी आंसर कैसे है देखो जैसा कि मैंने आप लोगों से कहा कि इसमें एक दूसरे का सम्बंद एक दूसरे जैसे है अब जैसे में इसको सॉल करना सिखा देता हूं आपको क्या है जैसे इस डी का संबंद जैसे है और वाई का संबंद एक्स से है तो डी कितना नंबर पराता है सबसे पहले मुझे यह बताओ डी डी आता है चार नंबर पर और जे आता है दस नंबर पर अब बताओ इनके बीच में कितने का अंतर हो गया जे आता है दस नंबर पर और डी आता है चार नंबर पर इनके बीच में प्लस छे का अंतर हो गया नहीं हुआ इतनी बात समझ लग गी है आपको एक connection पता लग गया ठीक है अब यह देखो Y और X Y और X में क्या अंतर है Y और X में क्या अंतर है X Y और Z X Y और Z Y आता है 25 नमबर पर X आता है 24 नमबर पर अर्थाद माइनस एक का अंतर है सहमत मेरी बाद से सहमत मेरी बाद से सहमत हो क्या अदे यार आरे इंको बोलो यार क्लास चल लिए आरे को ये वर देंशी एक है कि तूँ आरे आरे आज मैं समझ नहीं इसमें वह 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 वाला हिंदी वह काम नहीं तुझे क्या-क्या लिखना है इंदी का वह मुझे बता तो मैं लिखते बेदूं इस तुम्हें अभी वीजियो में तुझे गंटे बाद कॉल करूं पर सब्सक्राइब गाइच ओके तो इसका अंतर हमको पता लग गया है इधर देखिए तोड़ा तो कॉशन को तुम समझने की कॉशिस करो यानि की देखो डी आता है चार नंबर पर और जे आता है दस नंबर पर प्लस चे का अंतर वाई आता है 25 नंबर पर एकस आता है 24 नंबर पर माइनिस वन का अंतर अब इसी अंतर को आगे बढ़ाएंगे और देखेंगे क्या क्या हो सकता है इसी अंतर के साथ अब देखो यहां पर देखो साथ इस जे में इस जे का इस ओ से संबंद बताओ जैसे यह आता है दस नमबर पर उत्फब्स पनर पंधर पप्लस पांच का संम grouped याद आ यहां इसलिए मन्हें याद करवायता कि सब चीजों को याद रख लो तक चुट्कियों बता सको यह आता है दस नमबर पर ऊता है पंडर प्लस फांच कंतर अब पहले उप्र ऊपर का मिला लेते हैं कि पहले उप्र ऊपर का मिला लेतेे हैं चलो अब यहां पर यह 19 नमबर पर अर्थात प्लस 4 का अंतर है यह इसमें हमको यह अंदाजा लग गया है कि हमेशा एक घटता हुआ जा रहा है तो अब हम इसको वैसे ही आगे कर लेंगे अरे ब्रभू क्या हो गया हाँ अब इसमें इसमें ऐसे ही आगे कर लेंगे कि S 19 पर है और V कितना नमबर पर 22 पर है क्योंकि इनके बीद में प्लस 3 का अंतर है और इसी तरीके से V में और अगले शब्द में प्लस 2 का अंतर होगा तो V में अगर 2 जोड़ दें तो V कितना नमबर पर आता है V V कितना नमबर पर आता है Guys V वी कितने नमबर पर आता है? वी आता है साथियो, कितने नमबर पर? वी आता है 22 नमबर पर. तो अब अल लगा दो, वी आता है 22 नमबर पर. तो 22 प्लस 2 करेंगे, तो कितना हो गया? 24 हो गया. तो 24 नमबर पर क्या आएगा? X आएगा. क्या आएगा? 24 नमबर पर X आएगा. इसका मतलब भी वह ए, एक शब्द यहांपर क्या आएगा? X आएगा. यानि कि दो शब्द है ने, एक शब्द और दो शब्द. शुरुवात का शब्द क्या आएगा? X आएगा. ठीक है? अब इससे पता लगा है, या तो हमारा सी आनसर है, या हमारा बियानसर है. अब अगले चीजे करते हैं, यह नीचे यह छोड़ दिया था, इसको पूरा करते हैं आएगा. आएगा. जैसा कि हमको पता कि हर चीज मां माइनस वन कर रहे हैं यहांपर, तो अब आगे देख लेते हैं, यहांपर X देख लेते हैं, इधर देखिए. यहांपर X आता है 24 नमबर पर, और W आता है साथ यो 23 नमबर पर, यानि कि माइनस एक कंतर यहां भी है. W 23 नमबर पर आता है, यहांपर ध्यान से देखते जाए, W 23 नमबर पर आता है, और V हमारा 22 नमबर पर आता है, तब माइनस एक कंतर. V हमारा 22 नमबर पर आता है U हमारा 21 नमबर पर आता है zas 1 कंतर तो U का बाद में फिर minus 1 कर देंगे तो U हमारा 21 आता है 21 minus 1 बड़ाबर 20 बड़ाबर 20 नमबर किस पर आता है T T20 T20 कहा साथ हो T20 अर्थात XT अर्थात answer ही आ गया अब बताओ किसी को कोई समश्य हो तो अब मुझे बताओ कि सर ये सवाल हमको समझ नहीं लगा है और इस जगे से समझ नहीं लगा है अब बताओ किसी को समश्य है तो मैं यहीं खड़ा हूँ आगे तब बढ़ूँगा जब आप कर लोगे कि भाई गुरुदेर हो गया काम इनका रिष्टा देखना है आपको स्रंकला बनती है एक के बाद में एक चीजों से बोलो कोई किसी को समश्य है अब मैं आगे बढ़ रहा हूँ बाद में यह मत कहना कि समश्य है चलिए अग्रा सवाल कोईशन नमर आठ आपके लिए एक्सरसाइज करो मैं थे एक ऐसी चीज़े जो बिना एक्सरसाइज के नहीं होगी इतना मान लीजिए आँ स्रंकला कोईशन नमर आठ करिए 2018 में कोईशन आया है हर साल यह कोईशन आता है मैं सबी दोस्तों का धन्सबात देना चाहूंगा जो इससमें देख रहे हैं अच्छी तरीके से आप अचल, आप चौसक का अच्छी तरीके चाहूंगी प्याटव हरा जो कि अच्छान से और फिर करो अब मैं इसका एक तरीका बता देता हूं आपको एक मैं इसकी ट्रिक बता देता हूं इसकी मैं एक ट्रिक बता देता हूं मैं हमेशा कहता हूं तुम अंतिम अंग को पकड़ो तुम ऐसा करो अंतिम अंग पकड़ा करो हमेशा डी का के से संबन्द के का एस से एस का बी से बी का एल से और एल का अंतिम शब्द से निकालो और अंतिम शब्द जादा अच्छा रहत तो मैं आपको बता दू थोड़ा सा कि डी ॉर के का अंतर जैसे डी आता है च्यार नंबर पर के कितना नंबर पर आता है ग्यारे नंबर पर अब इनके वीच का कितना अंतर हो गया शाट अंतर हो गया ऐसे करते जाओ है ना अब के-ई-एस भी-ई- एल और पिर जाके अंतिमक्षर आएगा उससे यह मिलान कर लेना काइन के कुछ और कुछ मिल जाएगा ठीक है करो कि मैं टिपा दिया एक तरीके से कॉस्चंट टिपा दिया मैं ने यह मैं कॉमेंट में आपके सब के आनसुर देख रहा हूं नाम नहीं ले रहा हूं आनसुर सब के देख रहा हूं सब के सब कॉमेंट्स करोगे यह मैं पुमेंगों टनसुर देख रहा हूं अ नहीं युग जब हूं शार्वण अधिकतर लोगों ने C आंसर दिया है और मैं भी C के साथ ही जाना चाहूँगा आंसर नमर C क्या साथ हो आंसर C इटमेंस ZKW आए कैसे किया है इसको हम देख लेते हैं मैंने जैसे कि ट्रिक बताई थी आपको D और K में देखो D आता है 4 नमबर पर K आता है 11 नमबर पर इसका मतलब दोनों के वीज़ में 7 कंतर है प्लस 7 कंतर है कितना कंतर है बिटा प्लस 7 कंतर है आगे देखो K और H K आता है 11 नमबर पर तो S कितना नमबर पर आता है K और 11 में आप 8 प्लस हो जाएंगे हाँ बिलकुल आप लोग ने सही कहा कि यहाँ पर 7 प्लस हो रहे हैं यहाँ पर 8 प्लस हो जाएंगे यहाँ पर 9 प्लस हो जाएंगे और यहां पर सातियों 10 प्लस हो जाएंगे और यहां पर L के बाद में 11 प्लस हो जाएंगे क्या हो जाएंगे 11 प्लस हो जाएंगे तो L आता है 12 नमबर पर L बराबर 12 12 इंटू 11 तो 11 दून 22 और 23 नमबर आ जाएगा तो W आता है सातियों 23 नमबर पर एल बारा बारा प्लस ग्यारा बराबर तीवीस तीवीस पर आता डबलू सरल है इस तरीके से कॉशन करना था चलिए करिया अंसर ठीक है अर्चना ओके कर सकते पहले करा देए आप करा देंगे दुबारा झाल कि अच्वार्वे में बी आने लगा है आपके पूल में की बार्वे में बी आंसर है बहुत बड़िया यार कर लें अब साथ यूश को बार्वे को भी अमेग बार्वार सॉल करके देख लेता है 17 आप लोगों ने आंसर वा दिया है क्या कह दिया है आप लोगों ने इसका आंसर कितना है 17 और बापु जी धीरे चलो प्रेम में जरम चलो अब ठीक है चले गाए इसको बार्वे में 17 कैसे आया एक बार इसको आप घरम देख लें तो मज़ा आ जाए कर लें क्या आगे बढ़ू या करवाओ इसको बार्वे नंबर को करवाओ हल या आगे बढ़ू सब लोगों ने भी आंसर दिया है चले हम करवाओ देते हैं क्योंकि कुछ लोग ऐसे होंगे बाद में देख रहोगे जिश्यस नहीं आता होगा और हमारा काम है आपको एक एक चीज बेसिक से समझाना, क्या साथियों, कि हमें आपको एक एक चीज क्या समझा दें, बेसिक से समझा दें, जब दो तरीके होते हैं साथियों, इस तरीके के प्रस्णों में, तीन, साथ, दस, चौदा, और ये, क्या होता है, या तो संबंध इन दोनों के या फिर संबंद होता है सात्यो आपस में अगली लाइन पर होता ही हमको find out करने होती है कि आये यहां पर सात्यों संबंद देखते हैं एक दूसरे की पंक्तियों में तीन और सात में कितना अंतर तीन और सात में आई तिंग प्लस चार का अंतर है आई तिंग क्या मलब सब्सक्राइब को सब्सक्राइब में प्लस थीन तो या चार या तीन या चार फिरियाती मत जोड़्डा प्लस सतीन बेराबर 75 है उम्मीद है साथ हो इस तरीके कि मैंने कैई सारे कॉश्चन्स आपको करा दिये हैं अब आप इन कॉश्चन्स को कर लोगे आगे बढ़ें इस तरीके कॉश्चन्स करें आब चलो कॉश्चन नमबर 26 करो ताकि थोड़ा गुणा वाग जादा आ जाए काल मिल एाव जाव जाव सकता है उघकली जाव एना साले कि मजद उर्त रहला है तर्णाव जाँ पुर्णा़ kवशन है वोडो ऑना घवरेतो इता है सोड़ कि झाल में बड़ो से कि झाल में अधित झाला कर दो आपकारा दोना वे युड चैना प्रुपार ज्चित आपकार जासंद। आखार में यह बाड़े जो, रिखाओ, अदिया लू काऊ राभ नहीं पेडियो, अजै नहीं पेड़ा, हुआ जो है, हुआ बट़े, अजै नहीं पेड़ा, जै करें टो, वेह बटिजा हुआ। आढ दूच्छुछ? वांग वीड़ीड़ीड़ वीड़ीड़ीड उताथ नहीं अुभाइब नहीं नहींके अुभाइबर देल सक्क्रणीड़ीड़ी देल है कि जया रेक्ष passport क्स्ट है कि टो चाह स्टेशब डाव राह 26 का आंसर के रुजान आने लगे हैं 26 का आंसर आप लोगों ने ए दिया है 26 में आप लोगों ने ए आंसर दिया है और वैसे सब लोगों ने ए आंसर ठीक दिया है इसका मतलब है स्रंखला आप लोगों ने डंग से कर लिए इसका मतलब है स्रंखला के कॉशन अम लोगों ने ठीक प्रकार से कर लिए अब आईए कुछ और चीजों को यहां पर ट्राई कर लेते हैं एक थाइटी टू नंबर का कॉशन करिए और फिर इसके बाद में अलग कॉशन प्रसनावली लेकर आएंगे प्रसनावली लेकर आँगा अभी तक वीडियो लाइक नहीं किया आप लोगों ने तो सीरियसली घोर पाप कर रहे हो आप लोग क्योंकि इतनी मेहनत करने के बाद भी अगर वीडियो लाइक नहीं किया तो घोर पाप हो रहा है चलिए 32 है आपके सामने मजाग कर रहा हूँ कोई बात नहीं है मैं जानता हूँ आते ही कर देते हूँ आप लोग लाइक देखो मैंने आपको सुरुवात में इसी लिए ही आपको सबसे पहले सार्णी समझाई थी इस प्रकार के कॉशन्स को करने के लिए मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ ताकि आप लोगों को अल करना आसान हो जाएगा ये लोग चलो बड़ा बड़ा दिख रहोगा आप करिए फड़ा बड़ा करिए फड़ा बड़ा बड़ा दिख रहोगा सौल कीजिए अएएभा कर वहम भी कर दो मेंगा जज हूज कर दो दो तो में अगे तो कर दो नहाएं कर दो कर दो को दो कि आ भा से रिव प्राव में खो कर दो आन्सर के रुजान आने लगे हैं और आप लोगों ने NC आन्सर माना है यानि कि आपकी नदर में कैस आती हो B यहाँ पर करेक्ट आन्सर है क्या है यहाँ पर B यहाँ पर करेक्ट आन्सर है चलिए हम यहाँ पर सॉल्व कर लेते हैं अभी ठीक है क्या अब आज माई कट किया था बीच में आठाए अब देखो इस कॉशन को सॉल करना आसान है क्योंकि यह चीज वह है स्रंकला बस अलग अलग टाइप के कॉश्चन्स यह गुमा कर दे रहे हैं तो हम अब क्या करेंगे जैड और डेबल्यू दोनों का मिलान करेंगे देखो कभी कभी क्या होता है कि हमको स्रंकला में डिसाइड करना होता है कि हम इन दोनों का संबंद निकालेंगे या इन दोनों के संबंद से निकालेंगे या हमको डिसाइड करना होता है इनिसेल में थोड़ा सा चीज देख के जानकर है ना तो Z और W, यहां से देखिए, Z और W, यहां से आप मिलान करिए, Z और W को देखे, इन दोनों के सम्मंद्ध क्या है? बिल्कुल माइनस 3 का रहा है, देखो, आपने देखा, Z कितने नमबर पर आता है? 26 नमबर पर आता है, W कितने नमबर पर आता है? 23 नमबर पर आता है, तो माइनस 3 का अंतर साती हो, यहां पर हमको देखने को मिल रहा है, अगर हम इस W को और फिर T से जोड़ेंगे तो T आता है 25 नमबर पर तो इन दोनों के बीच में और W आता है 23 नमबर पर तो माइनस 3 कंतर आ रहा ह пок Hill अगर इस T को Q Q से Q आता है 70 नमबर पर T आता है 20 नमबर पर फिर माइनस 3 कंतर और Q Q और फिर अगले शब्द से हम इसका मिलान करेंगे Q और इसमें फिर हम minus 3 करेंगे अगर हम 17 minus 3 करेंगे तो कितना होगा साथ ही हो 17 minus अगर हम 3 करते हैं तो बताइए हर जगे आपको minus 3 minus 3 minus 3 यह पर करते हुए चलना है बिलकुल minus 3 तो N कितने नमबर पर आता है? N आता है 14 नमबर पर तो 17 माइनिस 3 पर पर 14 तो यहां इस जगे आ जाएगा N ठीक है? अब अगली चीजे कर लेते हैं अगली से कैसा अगली में क्या है? एक स्रंकला तो हमने जान ली अगली स्रंकला को समझने के लिए S और W O आता है 15 नमबर पर कितने नमबर पर आता है? O आता है 15 नमबर पर और S कितने नमबर पर आता है? S 19 नमबर पर S 19, O 15 माइनिस 4 का अंतर है O 15 और K कितने नमबर पर आता है? K K K आता है 11 नमबर पर तो माइनिस 4 का अंतर Q 17 नमबर पर आता है जी आता है 7 नमबर पर और के आता है 11 नमबर पर तो माइनिस चार करते जाएंगे तो N और C इसका सही आंसर हो जाएगा बड़ा सरल तरीके से इसको हम समझेंगे यह हमारी सरंकला है सरंकला की कौशन मैंने लगबग लगबग 10 से 15 करा दे हैं, उमेद है आपको, आप सब चीजों को यहाँ पर जान के होंगे, सब चीजों को सरल के होंगे, एक बार जो बाद में आए ना, एक बार इस सीरीज इनको जरूर से देख लो, एक बार इनको याद कर लो, जैसे G7 नमबर पराता है, H8 नमबर पराता है, I9 पर, J10 पर, K11, L12, M13, N14, O15, P16, Q17, एक बार इनको याद कर लो थोड़ा सा, एक बार पढ़ो, एक मिनिट का समय निकाल कर, दो-तीन बार रेडिंग करो इनकी, पिंकू, कोई बच्चा है, पिंकू नाम से लिए मैसेज कर रहा है, अगला एक बार यह उल्टे शब्द है जैसे एका उल्टा जैड बी का उल्टा वाइट एक बार इनको और देख लिए जैसे मैंने ऐसे याद करा रखा एजैड अजरुदीन यह म्यूट का उप्शन नहीं होता है एजैड अजरुदीन बी मतलब बाई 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 सी सिक्सर डी दूदवाला एवरी डे फ्यू जी टी रॉड हायसानिया आई यार इंडिया रेलवे बना लो इससे जैकलीन केपी लाव मन कुछ भी आप इनसे दूसरे से लिंक करके मिला सकते हो ताकि आसनी से इनको याद कर सकें यह अपोजीट एलफाबेट है ठीक है अब हम अब हम अगली सीरीज अगली परसनावली देख लेते हैं रुख जाओ थोड़ा होल्ड रखो अब हम अगली परसनावली एक बार देख लेते हैं चलिए मिल जाएगा मिल जाएगा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है उन्नती भी आ गई है देखो कॉशन को थोड़ा समझ कर करना है पूरा समय दूँगा इस कॉशन को करने में पूरा समय दूँगा कोई जल्दिवाज नहीं रहेगी पूरा समय दूँगा इस कॉशन को करने में क्योंकि ये कॉशन इसी टाइप के कॉशन आज कल की exam से पूछे जाते हैं तो थोड़ा सा समय लेकर करिया आराम से ये question बढ़ा है अब हिंदी और इंग्लिस लाने के चक्कर में point को थोड़ा छोटा करना पड़ रहा है ये सब हिंदी और इंग्लिस को एक साथ लाने के चकर में हो रहा है अन्यता ऐसा होता ही नहीं प्रतिभा आपके मैसेज को मैं देख पा रहा हूँ सर हम आज लाइव हैं बहुत बड़िया भाई बहुत बड़िया लाइव है तो सोच समझ कर करो समझाना मेरी गैरेंटी है एक एक शब्द को समझा दूगा बस आप सोच समझ कर आंसर दो एक एक शब्द को मैं समझा दूगा आप चिंता ना करें जोड लगाओ यार ये लगा लो एक जाम आएगा सब का पढ़ रहा हूं सात्यों नेहा सोनी सब का पढ़ रहा हूं जै कह रहे हैं कि मैं फर्स्ट आप आपकी लाइव क्लास में हूँ बहुत बड़िया वेरी गुट जितने भी दोस्त पहली बार हम लाइव जुड़े हैं उन सभी दोस्तों का स्वागत है रोज रात दस बज़े आया करो यहां पर चलता है जगराता कैसा आती हूँ क्या चलता है जगराता रात बर जागने को कहते हैं जगराता शरीता का स्वागत है आज स्वीटी नहीं आई है कैसारे लोग नहीं आए आज लेट होगे मुझे लगता है कि इसका सई इंश साथ हैं मैं आपको बताने कंस्ट करऊं गाओ कौशन देखे नीचे सोध साक्स के आधार पर यह Nich कोंई ऐसा किसे सोध साख्स के आदार पर, शिक्षण की प्रभाव उत्पाक्ता, प्रभाव उत्पाक्ता का मतलब है, कोई चीज को इंपक्ट आना, उसका प्रभाव पढ़ना जैसे, कि मानलो मैं पढ़ा रहा हूं आपको बहुत अच्छी तरीके से, तो उसका प्रभाव क्या पढ़ रहा है, आप चीजो मेहत्पूर्ण व्यवार सायक व्यवार दिये गए हैं उनकी पैचान करो जो मेहत्पूर्ण व्यवार है अपना उत्तर कूट का चैन करके आपको यहां पर समझाना है देखो बहुत से लोगों ने C आंसर दिया है बहुत से लोगों ने B आंसर दिया है सबसे पहले क्या बतान देखो लल्लन टॉप लगेगी कैसे लगेगी मैं आपको समझा देता हूं क्या बताया जाना है क्या बताया जाना है इसके बारे में सिक्षक की टिपनी द्वारा सरंचना अरे भाई सोद साक्ष के आधार पर काम हो रहा है क्या बताना इसके बारे में सिक्षक की टिपनी द्वारा सरंचना नहीं इसका यहां पर दूर दूर तक कोई नाता नहीं है कौशन से किसी परकार से मेल नहीं खा रहा अगर एक आंसर हमारा गलत है तो जिस भी आप्षन में एक आंसर दिखना है रामजी का नाम लेकर काट दूं अभ या तो हमारा ऑन्सर बीच सही या हमारा आनसर इर्द अब लल्लन टॉप लगाऊ दुनिया के किसी भी कॉश्टन में लल्लन तोप लगेगा अब लल्लन टॉप ट्रिकayed क्या कहता है आपको सात्यों यहां पर तीन दिखाई दे रहा है गर्दा गाइज गर्दा आपको यहां पर तीन दिखाई दे रहा है दिखाई दे रहा है इसका मतलब बिना पड़े ही तीन हमारा correct answer आ गया बिना पड़े ही तीन हमरा बिलकुल सही answer है अब देख लेते हैं साथियो option number 2 देख लेते हैं तीन हमरा सही हो गया अब option number 2 देख लेते हैं कि विशेवस्तू विशेवस्तू और प्रक्रिया के इस्तर के प्रसनों के माज़ दम से प्रसन पूछना चलो यह question पढ़कर मानलो आपको कुछ भी समद्ध नहीं लगा अब मानलो यह लग रहा कि आर दिमाग एंग हो रहा है मुझे कुछ भी समद्ध नहीं लग रहा आगे चले हम कुछ और question को यह पर पढ़ लेते हैं ताकि हमें जानकरी अच्छी आ जाएं चलो ओप्सन नमर पांच पढ़ें अधिगम के प्रती समर्पित भाई अधिगम के प्रती समर्पित तो ओना पड़ेगा मानते हो मेरी बात को मेरी बात कारिये पर हो और इसका जब भाई अगर आप सही रास्ते पर चलोगे नेट ज्यारेप के तो आधी गंपी की प्रतिया आप समर्पित हो जाओगे सही आंसर है सातियों पांच यहां पर करेक्ट आंसर है और सी इस दा करेक्ट आंसर है ऐसे कॉशन के सारे आएंगे जो आपको भासा के इस तर पर यह कॉशनों को पढ़कर आपको लगीता है कितनी जटी लेंगवेज है इनके अंदर जो भासा के इस तर पर आपको उल्जानी की कॉसिस करेंगे उन्ही कॉशनों को मैं टीचिंग अप्ट questions को आपके सामने लेकर आया हूँ चेला जीतेंदर आसीस प्रियानसू सरीता अंजू देवी काव्या चेला गोरकनात रिम्पी जी चंदा सरीता MLM कंपनी और चंदर सेकार Attitude King सोनल और सात्यो संगीता कैई सारे लोग आज के इस क्लास में है चलिए अनामिका सोनम नाम के आगे से MLM चल रहने दो आइडेंटी तो है कम से कम ढंक से ढंक से ढंक से ढंक से पढ़िए गाईज ढंक से पढ़िए द्रस्टी ले ले ना नेहा द्रस्टी वाली ठीक रहेगी द्रस्टी ठीक रहेगी वीडियो को लाइक नहीं करते हो गया आप लोग आप लोग क्या वीडियो को लाइक ही नहीं करते हो क्या सच बता दो नहीं करते हो गुरुजी से दुस्मनी है कर दो तो कर दो नहीं है तो कह दो कि तुम हो मेरे वर्ना नहीं तो आपको सबको मुर्गा बना दिया जाएगा कॉश्चन करो सबके सब अच्छी तरीके से 26 में आपने अधिकांस लोगों ने C आंसर दिया है अब हम समझने की कॉश्चन करते हैं कि इसमें C आंसर है या इसका आंसर कोई अन है देखिए निमलिक्त सूची में से उन कतनों की पैचान करें जो प्रभावी सिक्षन कॉश्चन को समझने को सुश्चन करो जो प्रभावी सिक्षन के सहायक व्यवारों को दरसाता है सूची में से उन चीजों को हमको सलेक्ट करना है जो इसेक्टिव टीचिंग प्रभावी सिक्षन के सहायक व्यवार यानि आपने प्रभावी टीचिंग की आपका कौन सा विवार है जिसकी वज़े से प्रभावी हो रहा है सिक्षन उसको यहां पर साथए हो आपको दर्साने का प्यास करना था अब यहां पर सही आंसर क्या है कि प्रियुक्ट विविद्ध विविद्ध वाली अनुदेशा आत्मक विविद्ध यानि कि यह यानि कि यह कह रहा है कि बहुत सारी अलग-अलग चीजों का निर्देशन देना अब मैं आप लोगों से बात बुछना चाहूंगा कि जब भी आप पढ़ाओगे क्या अलग-अलग निर्देशन दोगे हर चीज में प्रियुक्त विविद्ध प्रिविद्ध प्रिविद्ध का मतलब होता है कि आपका जो किसी चीज को करने की योजना जो आपने बनाई है विदी जो बनाई है विदिवत जो काम कर रहे हो क्या उसमें सब को आप अलग-अलग निर्देश दोगे उसमें विविद्ध आ यानि अलग-अलग बिखराव रखोगे नहीं रखोगे इसलिए अगर रखोगे तो वह सायक नहीं हो सकता इसलिए आंसर नमबर एक को मैं यह क्या मानूगा यह या पर मैं एक गलत मानुगा अगर हमारा option नमबर एक गलत है तो जितने भी कॉष्ण है जिनमें option नमबर एक आया है उनको हम रामजी का नाम लेकर काठ देंगे काठ दिया अब हमको लड़न टॉप लगानी है फिर से लड़न टॉप कह रहा है कि option नमबर को पढ़ने की कौशुस करते हैं क्या कहता है छात्र की सफलता का दर जो कार्य की सही समझ में प्रेदरसित होती है यह को यह तो कापी सटीक बैठ रहा है यह मामला तो कापी सटीक बैठ रहा है कोश्चन ऐसा लग रहा है कि सई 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 आपको एक्जाम के टाइम पर होगा ऐसी चीज़े इतनी लेंग्वेज के इस्तर पर इतनी जटल चीज़े आ रही हैं कि आप चीजों को समझ ही नहीं पाऊगे चात्र की सफलता दर यानि कि क्याक क्या गे तो समंधने पर प्रदिशित होती है कि यहाँ पर कहा सास्य में अग चार सब्ग्शन के तो होना ही चाहे चात्रों के शात्रों के यौस हैं कि प्रदशित हों चार ऐज़िगता चात्र का प्रभाह, देखो आपने इस question को समझ नहीं पाए, ये question क्या कह रहा है, कि आपका ऐसा कौन सा विवार है, उसकी वज़े से, तीचिंग है जो प्रभाव साली हो जाएगी देखो आपको ये भी सही लग रहा होगा आपको ये भी सही लग रहा होगा। तो option number 5 देखो, सात्रों के साथ सम्मन्द में प्रदसित सिक्षक का प्रभाव, यानि आपके साथ में कितना जुडाव के साथ पढ़ाता हूं, ये हमारे सिक्षन को प्रभावित करेगा या नहीं करेगा positive रूप से, करेगा ना, तो इसलिए सात्रों 5 वह option number सही है, अब देख करेवार्शन के इसाब से सही बात नहीं, अब जैसे कि मानलो से दिल्ली जैपुर से बिल्ली, मैं इस रॉड और से जाऊंगा, क्या जाऊंगा, इस रॉड के माजदम ये राव जो जा रहा है वह जैह पुर से जा रहा है, लेकिन मैंने ticket लेया है, ट्रेन का, तो मुझे वह आईसा वाय हमने घट लिया है भी तो हम है इसने की करेंगे बांकिक चीज आब नहीं करेंगे आपको लगेगा इसा सभी है लेकिन वो हमारे से रिलेमेंट नहीं है इसलिए आपको यह चीज साथियों समझना जरूरी है यह कॉशन में आपके सामने क्यों लेकर आया हूँ इसको सभी कर आया हूं क्योंकि इसी प्रकार के कॉशन है जो आपसे एकजामनर पूचता है और आप खुसी-खुसी उसको गलत करके घर आ जाते हो, बिल्कुल राजी होकर आ जाते हो, कि हम तो सही करके आ गए हैं, और actual में आप उस question को गलत करके आते हैं, अगला question को समझने से पहले, एक मैं बात आपको बताना चाहूंगा, पहले अगले question को समझेंगे, मुझे एक मिनिट का स के एड़ी पर रोज सुबह 10 बजे free class, question number 27, ललन टॉप दोड रहा है इसके पास, ललन टॉप लगेगा, चलिए, पर सारे subject की पढ़ाई होती है, जो यह फीस मैंने बतलाई है, वो paper 1 की और paper 2 की दोनों की फीस है, अनावी का कहने कि PhD का forum में कब आएगा, लेकिन आपने एक वार भी जवाब नहीं दिया, PhD के forum आएंगे, अब जन्वरी में, कब आएंगे बेटा, जन्वरी फरवरी में आएंगे, जन्वरी और फरवरी से पहले कोई भी PhD का forum नहीं आएगा, अब जन्वरी का फर्वरी के सत्र में होते हैं जो मार्च अप्रेल में फिर उनका एड्मिशन हो जाता है उस समय नए सत्र में तो फर्वरी में फॉरम आएंगे अभी कोई फॉरम नहीं आएगा फिर भी आप वेस्ट सेक करते रहे हैं रहा किजिए प्याओब कोई आएगा जब खिर वेस्ट वेस्ट प्रेवरी सेक करते हैं कोई यह आंसर दे रहा है कोई सी आंसर दे रहा है देख लेते हैं क्या है इसका सही आंसर देखो सब के सब लेकिन आंसर नहीं दे रहा है कुछ लोग है जो गूगे बनकर बैठे हैं वो किसी भी प्रकारका आंसर देखो मेंने आप लोगों से यह का है कि आप आंसर दो गलत दो सही दो desses कोई माइन्य नहीं रखता दीना पो प्रकार करो देने की कोश्व करो नीचे दी गई सूची में उन कतनों की पहता देखो आपको अगर एक्जाम पास करनी है ना तो सबसे पहले कॉश्चन को समझना शुरू कर देखो अगर आपने कॉश्चन पढ़ लिया और कॉश्चन को समझ लिया ना उसके बाद में चीजें बहुत को सबसे पहले हम कॉश्चन मैं सिखाता हूं। यसे को कैसे ररेड करेंगे हैं नीचे कतनों की पहचान करें जो सिक्षण कारिये में दियान दिखले को शिक्षण कारिये की विशेष्ता से संबन दिखने हैं आपको याँ पर इन मैं से चुनाओ करना है देखो शिक्षण स्वयम विकास को सुगम बनाने वाली व्यक्तिक गत भी दिया है देखो यार मैंने आपको जब Teaching Attitude पढ़ाया था तो पहले chapter में ही ये कहाता कि ये एक सामाजिक प्रक्रिया है क्या है, ये व्यक्तिक नहीं है, ये स्वेम के विकास के लिए नहीं है ये सिक्षन कभी भी खुद के विकास के काम नहीं करता है सिक्षयक एक ऐसा दिया है जो खुद जलकर भी दूसरों को प्रकासित करता है दीपक एक ऐसा दिया है सातियों सिक्षयक जो स्वेम जलकर भी दूसरों को प्रकास मान करता है तो सिक्षयक स्वेम के विकास को सुगम मतलब होता है आसान सुगम का मतलब होता है आसान यानि लिक्ष्या की नहीं होता तो और 1 मों अपने राम जी का नाव लेके समझने की कॉसिश करो हमने याँ पर राम जी का नाम लेके काट दिया अब याँ पर जितने भी उप्शनों में एक उप्शन आपको दिख रहा है अब देखो सभी सिक्षोकों का उद्देश अधिगम कराना होता है क्या आप इस बास से सेमत है कि जितने भी टीचर होते है उनका उद्देश अधिगम कराना है अधिगम का मतलब क्या होता है आप अधिगम का मतलब जानते हो गाइज हलो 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 गाइज क्या आप अधिगम का मतलब जानते हो इधर बोलो कमेंट से क्या आप अधिगम का मतलब जानते हो है जो हमको है है कि हमारे जिवन के नकिंट रहे याम ह Comics से बीक्ते हैं हम पानी से मिसी Stepने से आगर आपका मानना यह है कि हम केवल और केवल स्कूल और यहा करें पड़ना सीखते हैं यह अधि马 भी कंसे आई-गous अधिक ठें कहीं भी हमारी माता भेने जो घर में बहुत अच्छा खाना बनाती है ऐसे बहुत सारे लड़के हैं जो बहुत अच्छा खाना बनाते हैं क्या वो ट्रेनिंग लेने गए नहीं गए उनको अधिगम एक प्राप्त हो कहा है तो सभी सिक्ष्णों को अधिगम को करवाना होता है तो दूसरा ओप्षन बिल्कुल सही है तो जिस भी ओप्षन में दो नहीं है उनको काट दो पर जिस में दो कर लो ललन टॉप लग रहा है सीधा सीधा चले गाईच जीवन परियन सीखते रहते हैं अगर आप चाहते हो इन ओप्सोनों को समझाओं तो आप बोल दो मैं आपको समझा दूँगा वा भाई वा वा चलो जी वा चलो जी वा चलो जी वा चलिए ग्रेट गाइज करिया आप उनसर कीजिए अगर मैं पानी पीता हूनों तो आपको मेरी आवास सुना ही देती है कंथ के पास से श्वीटी आज लेट आई हो भाई आप तूरे पंदरा मिनट तूरे पंदरा मिनट लेट आई हो शर्जी जी आरफ के लिए कितने अटेम्ट दे सकते हैं जितना आप दे पाओ अगर आपकी उमर सामान वरक से हैं आप तो 35 साल की उमर से उमर तक जितना दे पाओ माप करना 30 साल की उमर तक जितना दे पाओ प्लस एक कर लीजिए कोविड की वज़े से और जितने भी दोस्त ST, SC, OBC, non-criminalier है वो 35 प्लस 1 तक दे सकते हैं कितनी है इज आप जितना बैस्ट मार्ट टाइम दो वो आपकी मर्जी है कोई D, कोई B, कोई D, कोई B लेकिन अधिकतर लोगों ने D answer दिया है यह बहुत बढ़िया क्या है समझ लेते हैं सिक्षण में सिक्षण के माध्धम से सेच्षमता और उत्कृष्टता को बढ़ावा देने के लिए मासलों के मासलों एक वैज्ञानिक मासलों एक दार्षनिक है विद्वान है मासलों के पदना कुरम के किना अशक्ताओं को संतूष्ट किया जाना चाहिए और भाई साब जब आप उत्करष्ट होते हो सक्षम हो जाते हो तो आत्म सिद्धी की आवशकता होती है क्या होती है आत्म सिद्धी की आवशकता होती है क्या होती है आत्म सिद्धी की आवशकता होती है वह एक आदमी तीर आदमी इतना खाना खाके आता हुगा इसनत्तह सम्झेश लेज्या अगर अगर लड़किया करें तो बिलकुल ना पकड़ी यह हैं हमारे कैसा क्या करते थे ऐसा कॉलेज स्कूल के टाइम पर कॉलेज के टाइम पर पकड़ लियद जाते थे तो कहते थोड़ी ना थे आकर देखो निमलेक्तर मेंसे कौन प्रभावी शिक्षन में बादक बादक का मतलब है रुकावट जैसे अभी मानलो कि मैं आपको बहुत अच्छी तरीके से पढ़ा रहा हूँ आभी मानलो मैं आपको बहुत अच्छी तर कोई गेट बजाए ऐसे भार से यहांने अभी तक वो बरतन नहीं दोए शुवे के बरतन पड़े हैं खाना नहीं बनाया और अभी तक आप लोग ने कपड़े नहीं दोए पूरे दिन इस लैपटॉप के आगे लेर पेटर मैं डर जाऊंगा मैं डर चाहूँगा यानि कि यह कहीं कहीं जो मेरा सिक्षन है इसमें बाधक का काम कर रहा है क्या है यह बाधक का काम हो रहा है प्रभावी सिक्षन में बाधक के कौन-कौन से कारण है हमको 29 में इस चीज को देखना है देखो शिक्षन की आत्म सामर्थ शिक्षक का विशेग्यान देखो अगर शिक्षक का विशेग्यान होता है क्या उसमें बादक होता है नहीं हम तो चाहते हैं विशेग्यान तो जितना चरहेगा वो कभी बादक नहीं रहेगा आत्म सामर्त भी कभी बादक नहीं रहेगा शिक्षक की निम्न योगता और तत्परता देखो अगर मालो जो शिक्षक है वो योगी नहीं है तो ये तो बादक बनेगा याथ अब आप कैसे कोई अच्छा जो सिक्षक की योगताई उतनी नहीं है तो वो कैसे करेगा सेधी बात है मैडम को कभी पानी का गिलास भी नहीं देते मुझे बदनाम मत करिये गुर्देव और बाई साथ चोरी मोके पे पकड़ी गई अब अब से काट देते से कुछ आप में नियो दन और शक्षन कोसल का भाव मझा कोई चीज को सिक्षन कोसल का भाव है तो चार हमारा यहां सई है तो जिसलिए उप्छन में चार नहीं है उनको काट दो वज्चे वाशाइप उनलन में पकड़ नहीं अगर बासा कि श्तर पर बोडी लेंग में अच्छी नहीं यह तो यहां पर शिक्षा की ए संगत दे बासा बॉडी लेंगवें जगर उसी अच्छी नहीं इसे कहते हैं सात्यों प्रबावी सिक्षण में बाधा कि डर के मारे आदमी कितना बाधित हो जाता है कि डर के मारे आदमी कितना बादित हो जाता है इसे कहते है प्रभावी सिक्षन में बादा कि एक बॉल पर ऐसा अठा छक्का ये सात्यों प्रभावी कर देता है कि गर्दा गर्दा बहुत बढ़िया वाई बहुत बढ़िया कॉस्टन नमर 30 करो लेवल बहुत उंचा है इस कॉस्टन का समझ जाईए मैडम क्लास लेती है मैडम के चैनल पर हिंदी साइट पढ़ाते है मैडम मैडम क्या पढ़ाते है कि आट गोरा की का सिरी अधाईora को करने की कॉसिस करेंगेалы कि त्वेडियोय कर दो जितने भी क्लास भाद में देख रहे है उनसे भी कह रहा हूं मैं जो इस वीडियो भाद में देख रहे हैं आप भी लाइक करके बता दिया करो कि आपको मेरा पढ़ाई हुई बाते जो मैं जिस तरीके से पढ़ाता हूं जो मैं क्लास आपके लिए फ्री क्लास एज जो मैंने विवस्ता की है अगर आपको पसंद आते हैं तो लाइक कर दिया करो ताकि मुझे आइडिया आजा ग्यार हां मैं जो पढ़ा रहा हूं ठीक उनको काम की इसकी बहुत बढ़िया वेरी गुट चलिए गाइज सुबहर दस बजे सुबहर टैन एम मेरी अनकेडिमी स्पेसिल क्लास होती है उस पर भी आया करो मदुमक्यों का निरत जो दूसरी मदुमक्यों के यह लगता है कि मदुरस कहां मिलेगा यह कैसा आती हो समू संचार है बड़ा सरल कॉशन है लेकिन मैंने यह कॉशन करवाया क्यों है ताकि मैं इन सभी आप्शनों को समझा सकूं देखो मेरा ऐसा मानना है कि आज की जमाने में क्या पढ़ना है यह ज़्यादा महत्पूर्ण नहीं है क्या छोड़ देना है उसकी समझ या अंडरस्टेंडिंग होना बहुत ज़्यादा जरूरी है तो इसलिए ही सातियों मैं आपको हर चीज समझा समझा कर पढ़ता हूं हम सबसे पहले जन संचार के बारे में बात क कर लेते हैं कि मास कमुनुकेशन क्या होता है मास कमुनुकेशन जन संचार ऐसा संचार जो टीवी रेडियो के माधधम से होता है यानि एक जलगे से संचार जाता है और बहुत बड़ी संख्या में वो संचार फैल जाता है, उसको कहते है सात्यों जन संचार, क्या सात्यों? उसको कहते है जन संचार, वेरी गुड, अंजू, कोई दिकत नहीं है, तो उसको कहते है सात्यों जन संचार कहते हैं, अगला होता है समू संचार किसी का मतलब क्या होत पर पर यहां पर आनतर वैक्टिक और एक है अन्तव्य्क्ति और यह बड़े क्रिटिक आपको इसमें समझने में दिक्कत आती होगी अंतर व्यक्तिक किसे कहते हैं और अंतर व्यक्तिक किसे कहते हैं बताइए अंतर व्यक्तिक का मतलब समझा दीजी आप मुझे कॉमेंट्स के माध्यम से क्या इसका मतलब जानते हैं कोई अंते व्यक्तिक और अंतर व्यक्तिक का मतलब जानते हो आप लोग और ये बापरे दोनों ही फॉन्ट डिस्पड़े हैं कॉमेंट्स देखू तो किसमें देखू कॉमेंट्स देखना सुरू हूँ गाइज कि यार मैं अभी मेरे दूसरे मोबाइल में कॉमेंट्स देखने की कॉसिस कर रहा हूं और वह जो मैंट्स आया था इतनी श्यांदार तरीके से वह उचाल रहे ना भूके आदमी को खाने का मन कर जाता है इस देखकर मिला अभी में क्लास ले रहा हूं तो क्लास के बाद में खाना का युऊंगा तो भूके आद neural कर जाता ऐ tra एसे ऐसे इससे एड दिखाया जाता है कि आपको पूछे मत करते समय क्यों से कौनसे उपागम हो को सरवादिक सही माना जाता है इसे कहते हैं साथियों बाचित तदना भूती मिलो आपके जैसी अनभूती करना जैसे मैं अभी आप लोगों से कह रहा हूं दिलादे मुर्जे वुर्ज खलीपा वाला गाना आप लोगों ने बहुत सुनाओगा यानि कि मैं एजे अपने आपको अपने आपको एजे स्टुडेंट समझ कर ही मैं आपको एक-एक चीज समझाता हूं कि बाई कौन-कौन सी जगह पर आप लोगों की गल्ती आपकी हो जाती है तो कक्षिया का संप्रेशन में संप्रेशन करते समय निमलिक्त में से कौन से उपागमों को सरवादिक प्रिशन नेन भी बात करते हैं आपस में विना बोलेवे आखिया आखिन में बात होती है एक वो विहारी कहते कि कहत नटत रीजत खिजत और मिलत खिलत लजियात और बरे बहुन में करते हैं नेन निहिसुबाद टो पाईस आखों से भी हम लोग समझा सकते हैं चीजों को विहारी किया कहते है इस चीज को समझ लेजे विहारी कहते हैं एक कमरा है बहुत बड़ा माल लोग कि आप school coaching में पढ़ रहे हो class में पढ़ रहे हो offline आप कहीं coaching में पढ़ने कहे school college में थे अब आपको लगता कि college में जब होते हैं फ्रॉफिसर की lecture तो सबसे बड़े college life में सभी लोगों को फ्रॉफिसर के जो लेक्चर होंगे ना बड़े बॉरिंग लगते होंगे लगते होंगे न सब को बड़े बॉरिंग लेक्चर यहां पर लगते होंगे यार प्रोफिसर के बॉरिंग लेक्चर हैं माल लोग आपका अभी नया नया आपका नायक नाइका बने हैं अभी आप नय नय हो और नायक न आसमें देखो 39 का आंसर है सही आंसर क्या है एंसर है कक्षा संप्रेशन में अच्छा पूर नुमान लगाना कठीन हो जाएगा पहले से थोड़ना बता सकता हूं में कि अंकित तिवारी क्या है सरीता क्या है मुझे नहीं पता आप लोगों से बात्चित करूँगा तभी आपके बारे मुझे जानकरी मिलेगी उस समय होता है जब विध्यारती के साथ सताई मलब बहुत कम बात्चित होती है ना तो आपस म बारे में पता नहीं लगा जाता जैसे अभी मालो मेरी अंकित से रिंपी से सरीता से स्वीटी से सागर से उननती से जोती से इन सबसे मालो मेरी आसी से सबसे बहुत अच्छी बात होती है देवी काविया से तो मालो इन से क्या बात होती है इनके बारे मैं अनुमान लगा सक ओके नेना तेरे सब्सक्राइब न्यू स्टुडेंट जोती आज कितने सारे लोग वो इवेंट वाले वीडियो से आये हैं आज नीचे से अगर कोई उपर बात की जाते हैं जैसे नीचे के करमचारी अगर उपर के अधिकारी से बात करते हैं तो इसको upward communication कहते हैं चलिए इसमेर मैं चारों आपशनों को आपको समझानी का प्रियास करूँगा इसको भी इसको भी सबको वेकेंसी कब तक आ जाएगी कोई अभी पुरानी एक्जाम होने वाली है वेकेंसी नई सरकार चेंज होने वाली है आपको पता है राजिस्तान में चुनाओ आने वाले हैं तो कोई भी सरकार होते हैं मौझूदा हो चुनाओ के टाइम पर वेकेंसी निकालती है तो आप जरू चले साथ भाव वो दक समपिसंड किसके दौबारा प्रेरित होता है बात हो रहे है इमोचनल कमुनिकेशन की आई रिपीट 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 इमोचनल कमुनिकेशन की यहां पर बात हो रही है तो थोड़ा ध्यान दैरी के साथ करना इस कोईशन को हारे हारे संभू संभू अरे भाई जिनको किलियार नहीं दिखा रता हो क्वालिटी बढ़ा लो यार किलियार नहीं दिख रहा किलियार नहीं दिख रहा क्वालिटी बढ़ा लो न दादा हो 48 में आप लोगों ने सही आंसर दिया है और यह साथ यह उदासीन उगरता क्या है उदासीन उगरता इसका मतलब सुझे दुखी होकर मुझे मुझे पानी पीने का सौक नहीं पीता हूँ क्या सुझाने को ठीक यह बात है तुदासीन उगरता क्या मतलब नहीं यहाँ पर है कूट लेखन एनकोडर व्यक्ति की विसेश्थाएं अब एक बात समझो कि पहले के समय में एक होता था संदेश वाहक क्या होता था संदेश वाहक वो संदेश लेकर जाया करता था पहले संदेश वाहक होता था फिर कबूतर जा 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 आ गया फिर आ गया कबूतर जा पहले आपने देखा होगा राजा माराजा के टाइम पर ज संदेश सुनाया करते थी अब पहले के टाइम पर क्या होता था कि जिस प्रकार से संदेश सुनाया जा रहा है भाई आप जमाना बदल गया यार अब आप वाटसेप के जमाने में रह रहे हो कुछ भी किसी को अडंग बढंग लिख दिया और बाद में डिलीट कर लिया आज तो यह भी पता नहीं लगता कि वाटसेप पहले तो पहले तो ऐसे डिलीट नहीं करने देता था वाटसेप मेसेज को बाद में 15 मिनिट आ गया 15 मिनिट के बाद में डिलीट कौन गुस्टा हो गया भाई बड़ा अच्छा लगता है क्लास में कोई किन्नू कि यह कहा जाता है कि अधिकांस लोग किस पर विश्वास करते हैं आप कभी बैंक गए हो या किसी ऐसी संस्ता में गए हो वहां के करमचारी ने आपके किसी काम करने से मना कर दिया कि जा जा सिम्रन जा अपनी जिंदगी मैं नहीं करूँगा यह काम तो आप यह कोगे लिख कर दे दे जैसे कि मानलों आप कोई बैंक में गह होता है तो आपको होगे कि लिख कर दे दो कि तुम यह मेरा काम क्यों नहीं कर रहे हूं लिख कर दे दो लिखी बात पर ज्यादा वरोसे करोगे यह लिखित बात के उप्र अग्र संदेश का मतलब होता है किसी को जगड़े में दमकी दे देना कि बेटा सुदर्दा नहीं तो तुझे मुर्गा बना दूमा मौकिश संदेश वर्चुल मैसेज और एज नियमे समझेज रेंडम हम लोग किसी को मैसेज दर देते हैं क्या बात हो गई भाई चले लंच टाइम नहीं होता है पायल पायल परशन देना जरूरी है क्या बात है संदीप पाठाग चले गुडिविनिंग गाईज गुडिविनिंग बानी के बजाए आवाज के पहलों को जाना जाता है 61 का सही आंसर देना है C आंसर है पराभासा के रूप में पराभासा का मतलब क्या होता है कि जब भी हम बात करते हो शब्दों के बीच में जो उतार चंडा होता है बातों के बीच में जो उतार चंडा होता है उसको कहते हैं पराभासिक क्या कहते हैं कभी हम शब्दों को धीरे बोलते हैं कभी हम शब्दों को तेज बोलते हैं, ऐसे इनको पराभासिक कैसे हैं, इसे कहते हैं साथ्यू, पराभासिक, वैसे ये बताओ, ग्यारे बजे, ये दस बजे के टाइम आपको लगता कैसे है, ये दस बजे के टाइम आपको कैसे लगता है, रात को दस बजे जब हम पढ़ते ह कैसे टाइम आपको को परा भासिक का मतलब यह होता है परा भासिक का मतलब होता है शब्दों के बीच में जो उतार चंडाओ रखते हैं उसको कहते हैं परा भासिक है happens कि और एक बा कि मैं अपने बॉटी लैंग्वेज थे मैं इसे कर रहा हूं यह कर रहा हूं इसे कहते हैं सारे कहनेится अले बॉडि लैंग्वेज जिसके है बॉडी लेंग्विज कहते हूं question number 63 sir बहुत ज़्यादा खुस होगे आपके आने से हैं city बॉडी लेंग्विज कहते हैं अलगी स्माहिल आ गई अब अरे बाप रे क्या बात है क्या बात है बिल्कुल आ गई भाई पिटना थोड़ी ना है यह नहीं आई ऐसा कह दूँगा तो मतलब अच्छी बात नहीं है न यह कक्षा संप्रेशन के संदर में मनोवर्तियों और कारियों के परकेटन को किस रूप में समझा जाता है 63 का सई आंसर आपको देदी भी मनोवर्तियों को आप कोई चीद करते हैं इसको एश आपदिक रूप से समझा जाता है झाल चले काईज एश आपदिक का मतलब होता है कि जिसमें शब्दों का प्रियोग नहीं होता है नौन वर्बल यो भी साप्रेशन यहां पर होंगे सभी को नमस्कार आजाए क्या हल चालें साथियो देखो यहां पर टॉप मोस्ट कॉशन पढ़ेंगे पिर कुछ मैट्पूर्ण चीजे भी मैं आपको बतलाने वाला हूं NTA.net के बारे में तो साथियो सबसे पहले हम चलते हैं बिना समय गवाए हुए आज के सेशन को लेते हैं और एक-एक चीजों को करते हैं क्या कि हिंदी और इंग्लिस में दोनों में मैंने कोश्चन में देखना चाहरा हूं कि आपका क्या लेवाल इसमें रहने वाला है कि चलिए गुडिवनीं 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 नमस्कार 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 आज़े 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 चलिए निमलिक्त में से कौन सा एक डॉमेन संस्ता के नुसार नाम से संबंदित है संस्ता से संस्ता से संबंदित डॉमेन कौन सा है आपको यहां पर बतलाना है संस्ता से संबंदित कौन सा डॉमेन है इसका आपको आंसर देना है एक पर जल्दी जल्दी आंसर देना शुरू करो एक तो आप सब को नमस्कार आजे फटापट से एक तो जल्दी जल्दी आंसर देना शुरू करो आप लोगया क्या है सात्यो.edu इसका कताई करेक्ट आंसर क्या है .edu जैसे आप जितनी भी एजुकेशन संस्तान है उसके सामने edu लगा रहता है एक तो तर.com जैसे आने academy.com एक होता है .in एक होता है .org यह कोई organization होते हैं एंजुई वगरा उनका .org यहापर domain लिखा हुआ रहता है .सात्यो question number 20 आपको करना है 21 और ध्यान से करो क्योंकि यह question आपको कराने की पीछे मेरे एक मक्षद है क्योंकि ऐसे question हमेशा पूछे जाते हैं इस प्रकार के question हमेशा पूछे जाते हैं हमेशा पूछे जाते हैं हाँ बाई स्वीटी क्या बाब बच्चों जैसे बात करते रहते हैं कॉमेंट्स मेंशा मैं और क्लास में देखता हूं वह सारी चीजे होती है कभी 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 हम लोग जब जैसे कि आप लोगों का सिलेवस कवर करवाना होता है तो लॉंग क्ल सब्रwork कर देते हैं मर्ज करके सोच के आनसर देना है इसको मैं आपको बहुत अच्छी तरीके समझा दूंगा सूखर को कि के लिए कॉश्षन आपको बिल्कुल कंटस्ट करना है क्योंकि यह कॉश्चर हर एकजाम में आता है रह एकजाम में यह कॉश्षन आता है क्या है मोहन अपने मित्र मोहन अपने मित्रों सोहन मोहन के मित्रों के नाम बता दू मैं आपको कौन कौन है मोहन के मित्रे साथ एक मित्र का नाम है सोहन एक मित्र का नाम है रोहन और एक मित्र का नाम है जॉन अब आंसर केजिए करिए आराम से करिए इस question को मैं समझा भी दूंग अच्छी तरीके से आप लोग विल्कुल चिंता ना करें मैं आठीया हूं सामने से अब आपको English और Hindi दोनों दिखाई दे रहा होगा कि आप लोगों ने 20 में सी आंसर दिया है इसको भी मैं एक बार देख लेता हूं कि 20 में सी आंसर है या 20 में डी आंसर है क्योंकि इसको मैं जब तक समझाओंगा नहीं आप लोगों को ऐसे questions समझ नहीं लगेंगे चलिए सब के सब आ जाईए एस वरी अब आ गई है इसका सई आंसर है साथ हो सी क्या लिख रखा है रोहन को पता है कि जौन को मेल प्राफ्ट हुआ है आए इस question को हम अच्छी तरीके से समझ लेते हैं क्या है कि मोहन अपने मित्रों सोहन रोहन और जौन को एक मेल बेज़ता है पाड़िके तो यह इसने मेल लिख दिया टू में क्या लिख दिया, टू में सुवन लिख दिया, सी सी में रोवन लिख दिया और बी सी सी में जॉन लिख दिया अब बताओ कौन सा यहां पर पता लगेगा और कौन सा पता नहीं लगेगा आएए हम सी सी बी सी सी को समझ लेते हैं टू क्या होता है सी सी क्या होता है और बी सी सी क्या होता है यह सात्यों मेल का फॉर्मेट होता है जो इस समय आपको इस्क्रीन पर दिखाई दे रहा है चलो एक एक चीज़ समझा देता हूं यहां पर एक होता है टू एक होता है CC, CC का मतलब होता है carbon copy, इसको अगस का full form क्या है, carbon copy है, और यह साथ यो blind carbon copy, अब एक बात को समझे याँ, यहाँ पर जब आँ mail कर रहे हैं तो सबसे बड़ी बात क्या है, एक बात समझे याँ, यहाँ पर जो BCC जो है न, यह सब में क्या है, यह Mr. India है, बी सी सी क्या है, यहाँ पर Mr. India है, अब कैसे Mr. India, इस चीज को हम लोग समझते हैं, बी सी सी यहाँ पर Mr. India है, अब मान लो, अब इस क्लास में रीना नहीं है, तो मैं आपको रीना का उधारन देता, इसको समझने के लिए आपको एक चीज समझने पड़ेगी, यहाँ पर भाई, किसकी शादी हो रही है, यहाँ पर एक दो मित्र थी, आप यहाँ पर थी एक मित्र थी जिसका नाम था रीना, एक कालपनी के नाम लगा लीजिए, रीना, रीना और सीमा, रीना और सीमा बहुती जिगरी दोस्त थी एक दूसरे की, बहुत तगड़ी कटर दोस्त थी, मतलब जिस परकार से मतलब, एक परकार से मतलब पूछो मत, यानि दोनों बेहन से भी जादा, दोनों बेहने थी बहुत तगड़ी, इनकी एक दोस्त और थी, जिसका नाम था, क्या नाम तो काजल, एक दोस्ती जिसका नाम था काजल, ये तीनों साथियों क्या थी, दोस्ती, लेकिन सी रीना में और सीमा में बहुत तगड़ी गहन दोस् ती कि एक दूसरे के नायकों सो भी बात किया करती थी तो हुआ क्या था साथियो यहां पर जो रीना है उसके उसका एक नायक था रीना का क्या था एक नायक था और रीना ने भावनाओं में भैकर रीना ने भावनाओं में भैकर इस नायक की क्या साथियो यानि सी सी में जिनक जैसे स्वीटी को नौता दे दिया, इन सभी दोस्तों को यहां नाम लिख दिया CC में, CC से क्या फरक पड़ता है, जो CC वाले जो मेल लिखे रहते हैं, उनको BCC वाले देख सकते हैं, कैसा आते हो, CC वालों को BCC वाले देख सकते हैं, लेकिन यहां पर जो CC के अंदर जो मेल लि बिन्दू नमबर एक, या देखो, सबसे पहले CC, CC वाले, BCC वालों को नहीं देख सकते, CC वाले, आपस में CC वालों को देख सकते हैं, CC वाले, तूब वालों को देख सकते हैं, अब आजाते हैं, BCC पर, Blind Carbon Coffee, BCC, CC वालों को देख सकते हैं, जबकि BCC वाले, CC वालों को नहीं देख सकते, अब यहां पर कलाकारी क्या कर दी, काजल ने, काजल ने यह कलाकारी कर दी, यहां पर, कि यह जो रीना हैं, और जो सीमा हैं, एक दूसरे की कटर दुस्मन, इसको इन्होंने BCC में डाल दिया, और सारी दोस्तों को CC में डाल दिया, यानि कि साथ वे BCC के आगे काच लग रहा है, अब यह दोनों क्या कर राजी हो रही है, अब दोनों खुश हो रही है, आरे भाई, देखो, CC यहां पर तो इतने सारे मेल दिख रहे हैं, इन्होंने, रीना, रीना खुश हो रही है कि मेरी सच्ची दोस्त है, सब्सक्राइब बहुत आराम से पकड़ लिया कि निमले एक एमेल है मैं स्वामी को संदेश मिलने पर वे कौन से एमेल पतो को जान सकेगा स्वामी को संदेश मिलने पर अमालो यह स्वामी है इसको संदेश मिलेगा तुसको किस किस का पता लगेगा अब स्वामी है ना हमारा यह है सातियो किस के अंदर BCC के अंदर, तो स्वामी स्रफ रामा को नहीं देख पाएगा, जबकि और सभी को देख पाएगा, रामा के अलावा सातियों, वो राज को देख पाएगा, रवी को देख पाएगा, राम को देख पाएगा, केवल वो रामा को नहीं देख पाएगा, क्योंकि रामा यहां पर साथियो क्या है रामा यहां पर क्या है बी सी सी में है इसलिए इसको नहीं देख पाए और सब को देख पाए वीडियो सबने लाइक कर दिया के ए वाई वीडियो सबने लाइक कर दिया जान से नहीं किया यार ये तो तुम गलत करते हो भाई यार वीडियो लाइक कर दो आच्छा ठीक ग्रेट चलिए पीडियाफ का फुल फॉरम बताएं क्या होता है पीडियाफ फुल फॉरम आपको पीडियाफ का फुल फॉरम बताना है आंखों में दर्द नहीं होना चाहिए ऐघर फेरो में cyn lavender ही रहिए PDF का पूर्ण क्या है Portable Document Format Portable Document पूरमेट है साथ यो PDF का पूरा नाम DNS का अर्थ कह है DNS DNS का सीद्धा अर्थ कैसा तू DNS का सई अर्थ क्या है DNS का सई अर्थ बताईए DNS का सई अर्थ है Domain Name System कैसा आती हो Domain Name System है तोड़ा जल्दी जल्दी करेंगे ताकि हम जादा से जादा Question को अचीव कर पाए SIM का अर्थ बतलाईए एक Full Form हमेशा आएगा SIM का अर्थ बताईए SIM 35 SIM का मतलब क्या है सब्सक्राइबर आइडेंटी मोड्यूल 35 में भी आंसर है Very Good एक नेटवर्क के किसी कंप्यूटर को उससे सुरक्षप्रदान करने के लिए Firewall का प्रयोग किया जाता है 37 Firewall Firewall का मतलब यह नहीं कि मतलब अगनी को रोकने के लिए कुछ दिवार बना दिवा ऐसा नहीं है Firewall को समझो डंग से Unauthorized attack से बचने के लिए कैसा थे हो Unauthorized attack से बचने के लिए आपको फटा फट से इन कॉश्चन्स को करना है Primary storage is complete to secondary storage क्या कि दित्तियक भंडार ने secondary storage की तुलना में Primary storage है क्या है 38 का अंसर दो तेज और सात्यों ज्यादा खर्चिली तेज fast and more expensive 39 सवाल ऐसा सवाल हमेश्या पूचा जाता है Firewall प्रकार का एक software होता है जो inbuilt होता है computer में वो आपको unauthorized ऐसी चीज जिनको आपने permission नहीं दे रखी उनको रोकने का प्रियास करता है उसको कहते है firewall आप लोगों ने गलत आंसर दियें बहुत से रे लोगों ने इंटरनेट साथ यो ब्राउजर के ब्राउजर का मतलब होता है जिसमें आप इंटरनेट चलाते हो जैसे Google Chrome यहां पर साथ यो इसको लगों से दीर्ग यानि छोटी से बड़े की तरफ सजाओ छोटी मेमोरी से बड़ी मेमोरी की तरफ सजाएए सोटी मेमोरी से बड़ी मेमोरी की तरफ सजाएए स्किड़ी मेंके बड़ी में जोटी दी है जो ढ़्योश प्रफाएएएएँ झाले कर दो एकी तरफ से बड़े हो जोगो इन एंग वहां प्राएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए硬 हावें तरफ चशेड़ी वेन इसका स्थाइन तरह साथ सबसे पहले आएगा बिट क्या आएगा सबसे पहले बिट बिट आएगा बिट के बाद में साथ यो बाइट आएगा और बाइट के बाद में किलो बाइट आएगा किलो बाइट के बाद में मेगा बाइट मेगा बाइट में टेरा बाइट टेरा बाइट के बाद में गीगा सी यहां पर कता ही करेक्ट आंसर है सी गीगा बाइट सबसे लाश्ट में आएगा यहां पर टेरा बाइट सबसे बढ़ा है एक व्यक्तिकत कंप्यूटर के जिस सर्किट बोर्ड पर बहुत सारे चिप्ट लगे हैं उनको क्या कहते हैं जहां पर साति हो आपने देखा होगा नीला नीला सा एक बोर्ड लगा रहता होगा इसमें सब कुछ लगा रहता है नीचे मोबाइल लेप्टॉप कंप्यूटर करके बताइए हम उसको कहते हैं साथ यो मदर बोर्ड क्या कहते हैं क्या कहते हैं मा का बोर्ड SQL का फुल फॉर्म क्या है साइ आनसरे साथ हो structured query language साइ आनसरे साथ हो A structure query language देखो दो प्रकार के बच्चे होंगे किसी लोगों ने पढ़ रखे होंगे अगर पढ़ रखे हैं तो revision हो जाएगा नहीं पढ़ रखे हैं तो सीख लेंगे यहां पर साथ कौन सा input device नहीं है देखो एक कौशन बहुत से लोगों ने पढ़ रखे होंगे अगर पढ़ रखे होंगे तो दुबारा revision हो जाएगा और नहीं पढ़ रखे हैं तो हम सीख लेंगे कौन सा input device नहीं है 46 का सई answer है साती हो microphone input है keyboard input है mouse input है लेकिन modular firebox यह क्या है यह ब्राउजर है यह input नहीं है web address पते के लिए क्या नाम दिया जाता है web address पते के लिए यू आर एल यू आर एल कैसा आती हो 47 का सई answer है URL see the correct answer बहुत जल्दी हम भी बहुत तेज गती से चल रहे हैं ताकि आपको सारी चीज़ ठीक हो जाए computer से संबंदित कारियों के प्रियोगे तू USB का पूरा रूप क्या है USB का इसका साथ यह 48 का सई answer है बी यूनिवर्सल सीरियल बस यूनिवर्सल सीरियल बस कौन सा एक अरब यानि बिलियन केरेक्टर्स प्रदिसित करता है एक होता है सात्यों मिलियन और एक होता है बिलियन तो सबसे पहले इसका अंसर दो फिर मुझे मिलियन का मतलब क्या होता है और बिलियन का मतलब क्या होता है यह समझाएंगे आप सही आंसर है सात्यों गीगाबाइट अब मुझे समझाओ कि मिलियन का मतलब क्या होता है प्रप्रप्रप्र यह जैसे आप करें सब्सक्राइबर होगे अगर आप सब को बहुत साफ दिखाए दे रहा है और आपको नहीं दिखा रहा है आप मिल्यान का मतलब होता है दस लाक 10 लाख को हम 1 million कहते हैं तो 1 billion कितने को कहेंगे 1 billion बताओ 1 billion बताओ 10 लाख तो चलो million मान ले billion किसे कहते है 1 billion million अलग होता है billion अलग होता है इंतिजार कर रहा हूं billion का मतलब जानने वालो को लिए अरविंद आजा बैट जाएज़र को आगया ओके कुछ पता लगा अगया हाई क्वालिटी कर लो आपको साथ में साइड़ में सैटिंग का बटन आएगा फिर आके एडवांस सैटिंग में जाना एडवांस सैटिंग में जाकर आपको यह करना पड़ेगा एक होता है सीडी रॉम में फाइल्स को कॉपी करने की प्रिक्रिया को कैसे जाना जाता है पहले पता है सीडी हुआ करते थी ऐसे मैं मूवी मूवी लेकर आया था बहुत जादा मूवी लेकर आता था पहले मैं ऐसे सीडी मैं पत्चीस रुपए की बिला करते एक एक फ्लम एक मैं उसके बाद मैं DVD आ गई DVD मैं कई सारी मूवी एक साथ आ जाते थी तो उसको क्या कहते हैं जब सीडी राइड की जाती है उसमें कुछ अप्लोड किया दाउं उसमें कुछ डाला जाता है उसको कहते हैं साथ यो बर्निंग क्या कहते हैं उसको बर्निंग क्या कहते हैं उसको कहते हैं बर्निंग जैसे, आप बहुत जाद mail विल नहीं आते कहीं से, इसको कहते है 많이 spam. जैसे कही बार माल हो, अब हमारे बार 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 एको कमन्ट को रिपीट ले, रिपीट, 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 रिपीट कंवेट, करता जाता है, है कई बार तो वह स्पैम की किसरेनी मा जाता है उसको इस पैम कहते हैं तो हमारे पास भी जो मेल आते हैं उस पर बहुत जाते स्पैम आते हैं तो उनको एक साथ डिलीट कर देते हैं फिर एक साथ उन्ची जोग 64 का सभी आंसर बतलाईए ओपन सोर्स सॉफ्ट्वेर क्या है तो अपन सोर्स सॉफ्ट्वेर जिसमें क्या डवलपर होते हैं आपने कभी देखा जैसे एंड्रोइड है इन्ड्रोइड में इतने जाधा जो एप्लीकेशन होते हैं एंड्रोइड वालों ने ठोड़ना बनाई गूगल नहीं बनाए उनको बहुत सारे डवलपर होते हैं वह डवलपर बनाते हैं तो यह क्या कि ओपन सोर्स देते हैं उनको ताकि वह नहीं पर डवलपर कर सके वो भी उस तरीके से वहाँ पर क्या डवलापर अपने अकोडिक चीजों को उसमें बहतर बना सकते हैं और सुझाव दे सकते हैं तो 64 काम को उसी तरीके से यहाँ पर आनुसर देखकर चलना है यहाँ पर देखो MS Word का मतलब क्या होता है MS Word तो Microsoft का एक software है MS Word इसके लाव Windows विंडोज एक operating system है Microsoft का जैसे मेरे सामने जो laptop रखा हुआ है यह एक operating system इसमें Windows डली हुई है और इसमें Acrobat Reader एक अलग से software है जो PDF को read करता है PDF को edit करता है PDF को read करता है यह Acrobat का software है लेकिन Mozilla Firefox ब्राउजर है और यह open source software है Mozilla Firefox यहाँ पर देखो जो भी command दे रहें computer में वो input से है और जैसे speaker से कोई आवाज भार आ रही है वो output है अगर यहां से मैंने print का कोई command दी वो output है तो इन में से आपको input device नहीं है की बात करनी है तो microphone input है keyboard input है अब आगे देखिए 65 में क्या हो सकता है monitor input कैसे हो सकता है तो monitor input नहीं है बाकी सब लोग input है सब चीज इन पूट है हाँ यह देखो यह यह वाला mail हम एक ही पत्र को बहुत सारे लोगों कि जो मैंने आपको यह थोड़ी देर पहले नहीं बतलाया था यह एक सेकेंट की monitor output है keyboard है जो input है तो यह keyboard ही है यह साथ दी यहां पर correct answer यहां पर कौन सा सर्च इंजन नहीं है देखो सर्च इंजन के कॉश्चन कितने ज्यादा आते हैं की बोर्ड इंपूट है की बोर्ड इंपूट है कि बोर्ड इंपूट है कि अधि खूब खूब असरवाद है लता कल से हमने नई classes की series चलाईए आपको पता ही है और उन classes की series में सबको आना है morning से सर्च इंजन नहीं है देखो गूगल सर्च इंजन है याओ है बिंग है लेकिन क्रॉम एक ब्राउजर है क्या है यह एक ब्राउजर है तर को ब्राउजर अलग होता है और सर्च इंजन अलग होता है देखसे घूगल क्या दालता ही उसे सम्मंदित रजल्ट कौन-कौन सी वेबसाइट पर है उनको खेंच कर ले आता है यानि ग्रॉम गूगल और याहो में यह अंतर है तो याहो है बिंग है ऐसे बहुत सारी चीज़ है जो इसका काम करती है सर्च इंजन का 78 का अंसर दीज़े कि GIF, JPG, BMP और PNG यह किसके लिए आते हैं जैसे MP3 यह ओडियो के लिए आता है ठीक है MP4 वीडियो के लिए आता है इस तरीके से बताओ तो यह किसके लिए यह फॉर्मेट किसके लिए है यह है साथ यह image के लिए है किसके लिए image के लिए है image के लिए यह सारे फॉर्मेट और्डियो के लिए जैसे MP4 MP3 यह इस तरीके से यह image के लिए है format यह तो बस आज के लिए इतना ही करेंगे यार और यह साथ क्या है सर्फ इंजन गुब्र आ रहे हूं एक तो आ रहा है एनलोग और एक आ रहा है डिजीटल अब आप मैंसे कोई सा भी कोई बंदू ऐसा है जो एनलोग डिसीजन का डिजीटल का मतलब मुझे समझा पाए देखो मैं आपको समझा देता हूं अब प्रारी सुई वाली जो गडि होती है वोगती यह साथ यह आनलों है और आज कल से स्मार्ट आः वच रहे हो दिजीटल वच होती जैसे आप ने किसी बास गैसे डिलकका बुले डडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडड तो analog and digital का मतलब यह हुआ, अगर मोटे तोर पर समझा दा है, तो modem क्या है, modem क्या है, एक होता है modem, इधर देखें, modem, modem क्या होता है, एक router की तरह होता है, यह मालो router है हमारा, एक router की तरह होता है modem, यहाँ पर हम सबसे पहले कोई cable के तुवारा network आया, और यह इस network को wirelessly, इने digital रूप में convert कर देता है, यह analog signal को digital signal में convert कर देता है, analog को digital signal में convert कर देता है, यानि command को और चीज के आती है, और command को read करके वो किसी और चीज में convert कर देता है, right, हाँ, निम लिक्त में से mail के URL को आप मुझे URL का फुल फॉर्म लिखकर बताईए सारे लोग URL का फुल फॉर्म लिखकर बताईए बताईए यूनिफॉर्म रिसर्स लोकेटर रिम्पी ने गुड़ू ने चंदर ने सेखर ने सभी लोगों ने सही जवाब दिया है वेरी गुड ग्रेट देखो मैं आपसे हमेसे मैंने पहले कहा था कि आप एक URL फिक्स कर लो अपना चाहिए आप जैसे आता है Instagram जैसे Instagram slash और आपका URL आता है जैसे आता है Facebook slash आपका URL आता है तो आपको क्या करना है एक URL फिक्स कर लेना है जैसे कि मालो यहाँ पर रिम्पी है जैसे तो रिम्पी को बढ़ा लेना चाहिए आगे भविस में मालो यह PhD PhD तो करेंगे URL को रोक लो रोक लो रोक लो रोक लो यूरल को बाद में खतम हो जाएंगे URL तो अपने नाम का URL बैसा रोक लो आप में पता नहीं कि दिक्का था जब फिल्मी एरो नहीं हो तो पुराने जमाने के दो भाई हैं या दो दोस्त हैं कि आपने वह देखिये साजन मुवी साजन देखिया आपने साजन उसमें नहीं करते त्याग तो मेरा कहने का मतलब है मैं गलत चीज़ से लिंक कर रहा हूं मुझे वह से लिंक नहीं करना है URL का मतलब समझो URL में क्या होता है एक पर्टिकुलर एक डॉमेन नेम हो जाता है पर आपका उससे हमको आपको करें जैसे मेरा मालो हर जगे मेरा चाहिए इस्टा लगा लो मेरा चाहिए लगालो मेरा चाहे यूटूब लगालो इनके सब के आगे मेरे एक ही नाम लगता है वह है DR.L kitty this बाली ये मेरा पर्मानेंट यूरल हो गया पूरा क्या हो गया पर्मानेंट यूरल हो गया दुनिया का कोई भी व्यक्ति इस यूरल को नहीं ले सकता क्योंकि मैंने यूरल बना लिया है तो मैं हमेशा कहता हूं कि आपको भी इसी प्रकार का एक यूरल बना लेना चाहिए तरीके से आप अपना एक URL मना लीजे ताकि आप आप मेंसख कभी भी अब बहुते लोग गलती करते हो जैसे मेल आईडी बनाते हैं कुछ लोग मेल आईडी में कैसे लिखते है जैसे मालो रिंपी रिंपी 445678 ऐसे मत बनाओ फिला अपने नाब के जैसे मेरा short और जितना simple लगाओगे URL को उतना ही वो URL अच्छा माना जाएगा I repeat URL को जितना छोटा और अच्छा लगाओगे उतना ही ठीक है साथ यो doctor लगा के आप अपने URL को copy जरूर से कर लीजिए आपके लिए फायदेबंद रहेगा तो आपको mail को बतलाना है कि इन में से कौन सा mail का सही प्रारूप है इस option मुझे सभी गलत लग रहे इन में से तो इस में तो मुझे सभी option गलत लग रहे है वैसे तो देखो कैसे है मैं आपको समझा देता हूँ मैं आपको समझा देता हूँ mail में जो सभी word होते हैं जो small होते हैं इदर देखिए अब यह option छोटो आप तो option को छोटो mail में सबी सब्द होते हैं वो स्मॉल होते हैं जैसे उधारण के रूप में मालो मेरा मेल है DR-LO-K-E-K-E-S-H B-A-L-I मालो मेरा मेल आइडी एक्जांपल के रूप अब यह हमने without gap के लिखा इसके बीच में कोई space नहीं आ सकता तो दिन लोगों ने यहाँ पर space दे रखा है देखो यहाँ पर एक है capital letter इसलिए गलत है और यहाँ पर space है इसलिए गलत है यहाँ पर यह सई हो सकता था लेकिन यह पर www बड़ा लिख रखा है और कभी भी mail ID के आगे www नहीं आएगा worldwide wave नहीं आएगा इस चीज का याद रखो तुम्हां लोग डॉक्टर लोकेस वाली मैंने लिख दिया पूरा किसी प्रकार का gap नहीं लगाया उसके बाद में मैंने किया कर दिया साथ एट लगा दिया और उसके बाद में जो भी mail है जी mail या हो जो भी कुछ है उसको भी मैंने यहाँ पर इस mall में लिख दिया लेकिन कभी भी mail के बीच में space नहीं आता है इतना आप context याद रखो सर इंग्लिस में सही लिखा है अच्छा इंग्लिस के उन्हों translate करके इंग्लिस सही लिखा है क्या इंग्लिस में सही लिखा है बिलकुल बिलकुल इंग्लिस में सही लिखा है मैंने इंदी वाला है यहाँ देखिए इधर देखिए यह गलत है क्योंकि बीच में 8 नहीं लग कि सभी गलात आंसर हैं ठीक है मैं समझ गया आप लोगों का भी सही आंसर है अथा था इस आपकी समझ परादारिट आ सकते हैं कि सामान दूर भास आज में आपको बता दू जो है ना यह मोबाईल यह वनजियन विजन देख रहे है मोबाईल न वगव इनद आ इसे कहते है दूर भास क्या कहते है से को हानो मेरे आज केलो वो चल रहा है न मेरे बाबू ने रोटी खाई खाई कि जूते खाई क्या खाये आज तो ये साथ्यों क्या होता है दूर भास इसे कहते है दूर भास दूर से भासा का ग्यान हमने करवा लिया आप मैंसे बहुत से दोस्त नए आये होंगे उनसे बता दू कि रोज रात दस बजे मेरी आपर डेली क्लास होती है कितनी होती है रोज रात दस बजे लिखो डेली यूटीब क्लास वाईटी क्लास डेली 10 पियम लिखो कॉमेंट्स में तब याद रहेगा आपको याद नहीं रहता, डेली आते नहीं हो न, एक दिन आ जाते हैं, दो दिन नहीं आते हो, लिखो सारे लोग तो डेली हमारी दसक्रादे के लास होती है, इसका उत्तर देने से पहले, मैं आपको इस औतर का इस कौशन का उत्तर देने से पहले जरूर चीज बताऊऊंगा इस उत्तर को देने से पहले एक जरूर पढ़के रांसर दीजिए, अब दंग से पढ़के रांसर देना, कि ICT का महत तो क्या है, यह वहाँ से कोशन है, थोड़ा फॉंट में ने छोटा कर दिया है, क्योंकि लंबा आप जानते हुए हो, कि फॉंट छोटा इसलिए है, क्योंक पेड किलास और प्री किलास दोनों तरह की किलासे जाप लोग उखले पढ़ाता हूँ, मैं देखना चाहता हूँ, कितने लोगों ने हमारे वीडियो को लाइक कर दिया अब तक, इस समय देख रहे हैं कापी बड़ी संख्या में, और आदे लोगों ने ही लाइक किया है, आ बलती मत करो आप, समय लेकर करो, सही कथन डूढ़ना है हमको, क्या डूढ़ना है, सही कथन को डूढ़ना है, सही आंसर है सात्यों, केवल एक और केवल दो, यहां पर सही आंसर है एक, यह तो तीसरा तो वैसे यह आंसर गलत है, आप इसको तो वैसे आपको नहीं करना चाहिए था, यह तो वैसे नहीं करना चाहिए था, पूजा नेट एक्जाम फॉरम कब से शुरू होंगे अगर आप बात करें ओ दिसम्बर 2022 की तो वो साथ ओक्टोमर लाष्ट में आपके फॉरम निकलेंगे ओक्टोमर लाष्ट में आपके फॉरम वहाँ पर निकलेंगे चले आपको 178 का सही आंसर देना है बिल्कुल दीपक आपने सही एप्जॉर किया ता मैंने आपका कॉमेंट्स देखा था इस्टार्टिं में आपने सही एप्जॉर किया था एकदम हाँ बिल्कुल स्टार म्यूजिक हाँ बिल्कुल 100% दिसम्बर मैं हो गया यार सर यूजिस नेट का एजूकेशन का एक्जाम कब है प्लीज बतला दीजे देखो आप सभी को पता है कि जो सेप्टेंबर 20 से सेप्टेंबर 30 के बीच एक्जाम होने वाले हैं अभी डेट सीट आएगा 11 तारीक को और एडमिट कार्ड आएगे 16 तारीक को अब जैसा कि वो अदिस सूचना में बतलाया गया था और आभी उसके बाद कोई सूचना नहीं है चलिए रोज रात आओगे ना आप लोगे हाँ बाई बिलकुल कंफा में दिसमर में एक्जाम होगा ओके सिव सर्मा आप लोग धंक से पड़ो बी सी सी और सी सी को मैंने एक दिनी क्लास में बहुत अच्छे समझा दिया था लेकिन मैं दुबारा से आपको मेल वाले कॉशन को अच्छे से समझा दूँगा चलो अब इस कॉश्चन नंबर बाईस को आप ढंक से समझे चलिए समझो आप एक क्लास एक क्लास की कह रहा हूं बेटा मैं तो एक ही क्लास करनी है न आपको तो मेरे साथ एप पर वहां पर मैं पूरा कोर्स करवा हूँगा यकीन वानों अम मैं वहां पर नई रणनीती ले करा रहा हूं आप लोगों के लिए आज रात को मैं अनॉंस्मेंट कर दूंगा वहां पर एक क्लास होती है तो एक क्लास डेली पढ़ लेंगे और यूटूब पर भी पढ़ लेंगे एक क्लास यूटूब पर एक क्लास वहां बस खतम बात भारती जो सबघेक्ट अवलेबल नहीं है वो मत जोइन करो जो सब्येक्ट अवलेبل मत करो मैं तुझ यह कहने के मतलब हुआ इसपर वन दो पहना फिरी में पेपर वन तो मैं पड़ा रहा हुँ अब फिरी बायूस जाओ देखो इन्नी में मीडियम स्वीटी जी को गुड मॉर्निंग है मुझे पता है आप लोग उससे दाराद चल रहे हो कुछ लोग एक बर इसका आंसर दो लललन टॉप लगा दो आंसर दो ये देख सोद ये है ना ये ये सभी सोद की विदी है इधर देखेगा है ये सभी चीज़े क्या सोद की विदी है ये और ये इनकी विशेष्टाएं है इसका सई आंसर है साथ यो ए अब देखो सई आंसर ए कैसे है इस चीज़ को अभी हम समझ लेता है इस सई आंसर ए कैसे है इस चीज़ को समझ लेता है देखो यार आपको यहाँ पर इनकी विशेषता बतलानी है ऐसी चीजों में क्या होता है इसमें ओप्सन नमबर पांच नहीं दीख रहा है ना दो तीन एक आणों चाहँ रहा है प्रियोग आत्मक विदी का मतलब क्या होता है इस चीज को समझो कार्योथतर विदी का मतलब होता है कि मान लो कि कोई रॉड पर चल रहा है ये दर देखो बटाई दर देखो ये रॉड पर चल रहा है और रॉड पर कोई एक्सिडेंट हो गया एक्सिडेंट होने के बाद में खोज की जाती है कि भाई साथ कैसे एक्सिडेंट हुआ क्या रहा कैसे क्या रहा तो बाद में कोई क काम को होने के बाद में जो सोध किया जाता है वह कार्योत्तर सोध हैं जैसे आप महा मारी आने के बाद में हमने इसकी को खो जा था यानी कि कोई घटना घटित होने के बाद में अगर कोई कारिय किया जाए तो उसे कारियो उत्तरविदी कहते हैं है ना और कभी-कभी कहा है कि जैसे कि हम पहले से यासंका लगा लेते हैं कि महामारी आने वाली है और उसका पहले ही एंटीडूट ढोंड के रखते हैं तो वो साथियो उसके बाद देखा जाता सरकलास कब से चल रही है यह चल रही है नोबीस से चलिए तो यहाँ पर एक आंसर सही है प्रियोग आत्म विदी नियंत्रन के माध्यम से कारण और फरभाव का निर्धारन करना कारियोत्तर विदी का मतलब क्या होता है कारियोत्तर विदी का मतलब होता है व्यद्प्रईदर्स के समंघ्र का समन्वे करन एतियास विदी का मतलब होता साहते हुँ पूरु गटित गटना हो देख weldon टॉप देखो इसमें लगाने वालत आदमें ललन टॉप लगा देता अब लल्लान टॉप कैसे लगा देता दे ऐसा कोई कौशन अगर हमारे सामने आ जाए तो इतना दिमाग लगाने की जरुत नहीं है अपनी सामने वाली जेव में से लल्लन टॉप ट्रिक को निकालना है देखो कैसे आपको एक ऐसे बिंदू को डूंड़ना है जो आपसे आता हो जैसे प्रियोगात्म विदी नहीं आती कारियोत्तर विदी यह भी नहीं आती एकिने ओषिक का नाम सुनाएं आपने सुना है निरजाती विदी भी नहीं आती। तो अब आपको क्या करना है इसको पकड़ना है सी वाले ओप्शन को और सी वाले ओप्शन को पकड़कर चारों तरफ मिलाना है पहले यहां मिला लो एतियासिक विदी नियंद्रण के माध्दम से कारण और प्रभाव का निर्धार ना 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 तो यह तो एतियासिक विदी अरे नहीं नहीं यह भी नहीं है अब हमने यहां मिलाया option number 2 से एतियास इविदी पूर घटित घटनाओ देखो इतियास के मलब पहले से घटित घटना है ना तो देखो पूर घटित घटनाओ के स्वरूप को मुख और गौन रूप में इस्तावित गाना तो हमको क्या पता ल एक सी यह रहा यहां पर भी दो नहीं है और यह रहा केवल दो एक जगेर आंसर हमारे एका जगेर ललन टॉप ट्रीक एक ऐसी ट्रीक है मेरे साथियों मेरे दोस्तों जो मतलब कमाल कर देती है अब आप देखोगी इस कॉशन को आपने ललन टॉप जैसे ही लगाई है तुर क्लास का तरीका क्या होता है देखो आज के जमाने में मैं एक बात मान कर चलता हूँ कि आज के जमाने में क्या पढ़ना है वो जादा महत्पूर नहीं है सब दुनिया को पता है सिलेवस सब को पता है क्या क्या पढ़ना है आज के जमाने में क्या पढ़ना है ये जादा महत पूर्ण नहीं है क्या छोड़ देना है उसकी समझ पैदा करना ज्यादा महत्पूं है इसलिए एक अंडरस्टेंडिंग होनी जरूरी है कि भाई इन इन चीजों को हम पढ़ेंगे तो हमारी एक्जाम पास हो जाएगी मैं आपको बता दूँ मैं कई बार ज्यारेफ क्वालिफाइड हूं मैं आपको बता दूँ कि मैंने कॉलेज यूनुसिटियों में पढ़ाया है एजे सायक प्रोफिसर के पदपर आने कैडमी के माध्धम से अभी आपको लाभानवित कर रहा हूं दुनिया बर के आर्टिकल लिखे हैं मैंने मैंने एक चीज सीखी है मैं हमेशा आप लोगों को पढ़ाता नहीं हूँ मैं आप लोगों को पढ़ना सिखाता हूं क्योंकि एक वर आपने पढ़ना सीख लिया ना गाइज तो आप दुनिया के कोई भी कॉश्टन्स और कोई भी एक्जाम को पास कर लोग तो मेरा थर्ड समझाने का प्रियास करता हूं कि कैसे हम किसी भी एक्जाम को पास करते हैं देखो एक्जाम को पास करने में और पढ़ाई करने में फरक हैं बहुत से लोग ऐसे होंगे जो पढ़ पढ़ के गवावले होगें बहुत जादा दिन रात पढ़ते हैं लेकिन एक्जाम पास कर लेते हैं उनमें एक मैं भी क्योंकि मैं एक्जाम की नस्प पकड़ता हूं कि कहां से दबानी है एक्जाम पास अब मालो कि आप एक फ्रेसार स्टुडेंट हो और मालो कि यह कॉशन हमारे सामने आ गया देखो मैंने दो ट्रिक बना रखी हैं एक तो ललन टॉप ट्रि टीटी मेरे पास एक ललन टॉप ट्रिक और तिक रिम ट्रिक अभी इस कॉशन को ललन टॉप के माध्दम से54 करते हैं प्र तिक डिम को समझाते कि मालो लfunded बस इसावर कि यह कॉशन आपने और मीने जीवन में कभी नहीं पड़ा यह question आपने और मैंने जीवन में कभी नी पड़ा और यह question हमारे सामने exam में आ गया पहले student तो ऐसे होंगे देखकर गबरा जाएंगे इसको लेकिन हम क्या करेंगे ललन टॉप लगाएंगे, हम इसमें क्या कराएंगे, ललन टॉप लगाएंगे, कैसे लगाएंगे, हम यहां पर ऐसा बिंदू डूनें गे जो हम से आता हो, और चाहिए, कभी न कभी तो पढ़ाई होगा, कोई बिंदू, जैसे हमको एतियासिक विद्धी आती है हमने एतियासिक विद्धी को दो से मिला दिया और देखो तुर्ण से हमने यह आंसर कर दी तो मैं आप सब्सक्राइब को पढ़ना सिखाता हूं और अगर आपने पढ़ना सीख लिया तो दुनिया के कोई व्यकामा पाज़ाने से कर सकते हुआ हां आगे समझे लूँ कि ध्यान से पढ़ो डीप एनलाइस करो यह लेवल के कौशन आता है देखो यार मैं बात बताओ आपको न एक बिंदू तो मिलेगा ही मिलेगा यह जितने भी भायावे कौशन होते हैं यह बड़े सरल होते हैं एक बिंदू तो मिलेगा ही मिलेगा आतना है तल्ले आज़े उलेगा है क्या बात उते हैं यह बात उते हैं यह यह दुख कभी प्लान बना रहा है कभी बदल रहा है क्या बात नारे डिले ना आवर मैं तो वाई राइट टाइम पे चलुँआ पर तुल्पर उसे कोजिशन ना है पर तु क्यों देख प्लान गेंगा दियो अच्छा हो अच्छा हो तागे बूताने क्या किया है अच्छा-च्छा अच्छा च्छा हम् तो तो देश्ता बजिगा ची कोँ ठाउन देखा इन को तो देखे ज़ेगे देश्ता बजिगा सब्सक्राइब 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 कि अब यह सम्ट वह देज़ा और दस बजाकर बाथ ने इसी प्रिसमें लागो तो रभर उढ़े हो जागो ने अब यह कर दो आप यह तो बने एक प्रिंटा त। है एक गंता थमाने चलिए कर लिया कॉच्छन कॉच्छन हो गया साथ यो देखो यार एक बात बताओं जब इंग्लीज और हिंदी साथ लेकर आएंगे तो फॉंट तो छोटे हो गई क्योंकि एंटी नेट की एक्जाम में कॉच्छन बहुत बड़े बड़े आ रहे हैं लगता है कि सर आप तो इंग्लिज में लाने के लिए फिर फॉंट चोटा करना पड़ता है अगर आप क्वालिटी बढ़ा कर रखोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती कि अगर आप मेरी क्लास देखना चाहते हैं यूट्यूप पर डेली क्लास रेखता हूं सुभे जब सुभे सुभे दस बजे तो सुभे और शाम को दस बजे में फ्री क्लास पढ़ाता हूं आप लोगों के लिए नहीं आज मैं एप पर क्लास नहीं लूँआ एक्शुरी क्या कि मैं ऑस्पिटल से तोड़ा लेट आया पाया था इसलिए नहीं हो पाया सैटिंग नहीं बैठ पाया था चलिए कोई से नमर 23 का हमको सही आंसर देना है उम्मीद है आप लोगों अब तक कर लियोगा बी आंसर इसका बिल्कुल सही है अब देखो कि चलिए सोद के उन चरण का मतलब होता है सोद के उन चरणों की पहचान कीजिए सोद के उन स्टैपों की पहचान कीजिए जिसमें नैतिक नहीतारतों का मुद्धा प्रासंगिक है अब आप मैंसे कितने लोग हैं जो प्रासंगिक का मत जानते हैं प्रासांगिक का मतलब कितने लोग जानते हैं इस शब्दकार्थ मुझे कॉमेंट्स में लिकिए प्रासांगिक का मतलब क्या होता है जितने भी लोग इस समय क्लास में हैं वो सब लोग मुझे बताई कि प्रासांगिक का मतलब क्या होता है आप लोग कॉमेंट्स क को नहीं पास कर पाओंगे क्योंकि आज कल की जो एक्जाम का जो पेपर का जो इस तरह रहा है उसमें खासकर लेंग्विज पर बहुत ज़्यादा जोड़ दिया दर है बिल्कुल बिल्कुल लवली आप सही कह रही है लवली आप सही कह रही है एक दम फिट अब देखो एर कॉशन है देखो इसमें मेरी गलती नहीं है कॉशन इतना लंबा पूशता है कि इसको इतना लंबा करना पड़ता है जबकि मैंने पूरी कॉश्स किया फॉर्ट को बढ़ा करने की आप प्रासंग का मतलब ही नहीं जानते अब माँ आप सुनिए कि एक्जामनर देखो अगर आप दोजार इकीश दोजार बीस दोजार बाइस की अगर आप पेपर देखोगे ना तो आपको यह पता लगेगा कि जो दोजार उन्नीस के पेपर में और दोजार बाइस के देखो सिलेबस वही है बदला नहीं है हमको वही सब चीजे पढ़नी है लेकिन इन्होंने जो बदलाव किया है वो लेंगवेज के इस तरपर किया है अब आप देख पा रहे होंगे कि क्वेशन की जो बाशा है ना जो लेंगवेज इतनी कठीन आती है कि चाहते वे भी अब आपको प्रासंगी का पता दिए तो आप कैसे कॉशन को सॉल कर पाओगे अब सुनो प्रासंगी का मतलब क्या होता है इस चीज़ को आप लोग समझ लो मैं आपको बतला देता हूं कि भाई प्रासंगी का मतलब क्या होता है प्रासंगिक का मतलब होता है साथियों कि मान लो कि ये कोई नायक है इधर देखिए कि ये हमारा कोई नायक है और ये हमारी कोई नाईका है इन इन दोनों के बीच में बहुत घहरा प्रेव तगड़ा वाला इन दोनों में बहुत तगड़ा घहरा प्रेव नायक नायकाओं के अंदर बहुत तकड़ा मतलब एकदम जीने मरने की हजारों कसमें इस नायक और नायका ने खाली है मौल लेकर नायक नायक आपको पता ही है दूसरी एक गली छोड़ कर दूसरी गली छोड़ कर नायक नायका होगे ऐसा ही होता है इस नायक को इस नायका से बहुत प्रेम है और इस नायका को इस नायक से बहुत प्रेम इनके नायका के जो पिता थे वो थे थोड़े अम्रेस पुरी टाइप एकदम जा सिमरन जा वाले नहीं थे एकदम थोड़े अम्रेश पुरिताइब खडुष्ट थे हम जैसे दोस्तों ने इस नायक को बहुत समझाया बहुत समझाया रहे नायक भाई ओ मेरे बंदू ठीक है नायका है लेकिन पढ़ ले लिख ले आपको जैस समझाता हूँ मैं आपको भी समझाता हूँ कि भाई आप पढ़ ले रहे काही नायक दरे ओ यह चीजन में पढ़ ले भाई डोले को नहीं तो शही ओ बाई पूरे दिन नायका को 50 रुबे कर रिचार्ज करवाता और पूरे दिन लग रहे फॉन पर लग रहे बीडी पी राय से ग्रेट पर नायक मतलब ऐसा हो रहा हमने की पढ़ ले भाई ने तो रांजना मूवी का डायलोग नहीं है क्या भूल गे उस डायलोग को रांजना मूवी में इंजिनियर डॉक्टर वाले इंजिनियर डॉक्टर वाले दायलग भूल गया हम ले जो होता कि सात्यों की नाइक今 उसकी स्याधी कई अन्य। एस ले तो कहता हो भई पढ़ोगे लिखोगे अच्छी नोकरी करोगे पैसा कमाओगे तो ही पार पढ़ेगी समझे विवा भी तभी कर पाओगे गाड़ी भी खरित पाओगे और मैं नाईका कुसे भी कह रहा हूँ आप भी पढ़ो रागे बढ़ो तो होता क्या ऐसाती हो ये नायक की शादी नाई ऐसे ना मने सीम तोड़ कर फैंक दी घर पे डाल दी नोकांटेकन नई सीम खरेजिन नया फ़ौन ले ले लिए सारा कामया होगा रिष्टे नये कपड़े ने नात ने हर चीज नहीर जीवन में विवा के बाद नाइका के जीवन की हर चीज बदलगी कपड़े ने होगे है ना रिष्टे नए हो गए लोग नए मिल गए हर चीज नए हो गया पुराने लोगों को मनाई का बोल रही है अप प्रेम गहरा लेकिन और हमारा नायक यहां अगम कुमार के गाने सुन रहा है कि मुझे जी पीने का सौक नहीं या फिर मुझे कहता है कि मुझे तुमसे तो क एक दिन खुदा निकाश्ता होता क्या है कि ये जो हमारा नायक है एक रेलवे स्टेशन पर जाता है किसी काम से, क्या है जाती हो, ये नायक है वो रेलवे स्टेशन पर जाता है किसी काम से और वहां से ये नायका भी अपने दो बच्चों के साथ रेलवे स्टेशन पर आती अब सोचो एक बहुत ही घहरा प्रेम अगर नायक नाइका के बीच में हो और एक लंबे गैप के बाद एक दूसरे से इतने दिन तक बात नहीं की थी जबकि वकील राम जेट मलानी बहुत बड़े वकील हैं राम जेट मलानी की तरह है आप लोगों ने सोच सोच कर बहुत ज़ादा सवाल पैदा हो रहे मन में मिलेगी तो यह कहूँगा मिलेगा तो वो कहूँगा दुनिया भर की सिकायत, कासी की कैसी चीज होते हैं, नाय की कैसी, नाय कर नाय का जब प्रेम में रहते हैं, वो दुनिया के सबसे अच्छे वकील होते हैं, उस समय उनसे जैसा वकील कोई होता नहीं गई, बहुत सारे सवाल उनके मन में उमरते हैं, बहुत जादा सवाल उनके तगड़े सवाल मन में उमरते हैं कि जिसकी लिमिट नहीं है रात रात बार उन्स सवाल मिलेगे तो ये काऊंगा मिलेगा तो वो काऊंगा और फिर खुद ही उनका जवाब दे लेते हैं इस वकिलात के कोर्स के बाद कई वर्स बाद नायक और नायक का एक दूसरे से आमना सामना हो जाता है अब सोचो द्रस कैसा होगा सोचो दिमाग में लगाओ सोचो द्रस कैसा होगा कि बड़े अर्सों बाद में नायक और नायक का एक दूसरे से आमने सामने मिल रहे हैं दोनों में हाई हेलो हुई अब समझाता हूं प्रासंगिक का मतलब क्या होता है प्रासंगिक का मतलब यह होता है कि या तो नाइका ने एक दूसरे से मुझ भोड़ लिया तो नायक ने जान नहीं दिया कि ठीक है जायार या नाइका ने जान नहीं दिया कि परानी बात होगी तब तो तुम प्रासंगिक नहीं हो और प्रासंगिक होने का मतलब क्या है कि जब नायक नाईका एक दूसरे को देख रहे हैं एक दूसरे के तरफ हाई हेलो किया और नाईका ने अपने दोनों बच्चे से का कि बेटा मामा जी से नमस्ते करो और बच्चों ने खुद नहीं खुद नहीं ऑटमेटिक बच्चों ने मामा जी नमस्ते कर लिया इसका मतलब है अभी यहां प्रासंगिक हो अब नाईका नहीं का लेकिन बच्चे ने ऑटमेटिक कर लिया मामा जी नमस्ते यानि कि जो आज है जो आज जितना वेल्यूबल है कल भी उतना ही वेल्यूबल रहेगा उसको कहते हैं प्रासंगिक और जो वेल्यू वेल नहीं रहेगा उसको कहेंगे वो प्रासंगिक नहीं है जैसे कभीर, तुलसी, नानाक ये पहले भी उतने प्रासंगिक थे जितने प्रासंगिक आज है आज भी उतने प्रासंगिक है जितने प्रासंगिक पहले थे समझे आप प्रासंगी का मतलब प्रासंगी का मतलब समझे सब के सब नायक नायका ने एक दूसरे को बर सो बाद भी पैचान लिए इसका मतलब प्रासंगी हैं अभी भी दोनो और अगर इग्नोर कर दिया कि पुरानी बात है सभीता तो प्रासंगी नहीं इसको कहते है प्रासंगिक होना तो हमको क्या करना है सोध के उन चरण चरण का मतलब होता है सोपान सोध के उन चरणों की पैचान करनी जो नैतिक नीत आरतों की नैतिक नीत आरतों का मुद्धा प्रासंगिक जिसमें होता है 23 का मैंना आपको सही आनसर बताया भी पहले क्या है इनको समझाओं या आगे बढ़ूं इनको समझाओं या आगे बढ़ूं बोलो इनको समझाओं या आगे बढ़ूं बताओ सर पेट दुखने लग गया है समझाओ या आगे बढ़ू आगे ग्रेट चलो सर नही तार्थों सर नही तार्थों का मतलब क्या होता है अच्छे एक काम करते हैं यार अगर आपको ऐसे शब्द जैसे जैसे कि यहाँ पर प्रस्ता हो गया कल्पित हो गया समगर हो गया प्रतिदर्स क्या हो गया ऐसे प्रतिदत क्या होता है ऐसे शब्द अगर नहीं आते ना तो एक काम करूँगा मैं अपसे जया मैं एक सोच रहा हूं सुनो मेरी बात same नियुक्त कर रहा हूं निसकर्स क्या निकला है उसमें क्या अर्थ निकला है एक काम करता हूं आपको में एक बनवाता हूं जिसमें मैं सभी शब्दों के अर्थ लिखवाती हुए चलूँगा आपसे कुछ एक बौकाल दमा का करते हैं आज रात को दस बजे किलास होगी आज रात रात जो दस बजे किलास होगी ना उसमें मैं आपको सारी चीछ समझा दूँगा वीडियो को लाइक कर दो भी ना के यहार मलब कहना ना पड़े मतलों लाइक वाइक तो कर दिया करो और अच्छा नहीं लगता मलब आपके ग्रुजी हम आप से आप लोगों से महीं कहता प्लोगों ना जादा लोगों तक पहुंशता है सजेशन में जाता है ताकि जो मैंने जो मेनत किये आप लोगों के लिए उनसे जादा से जादा विध्यारति लाभानवित हो सके इसका कारण यह है और कोई कारण नहीं इस चीज़ का लाइक कर दो कोईस्चन नमर 24 लललन टॉप लगेगा एल्टी लग रहा है है वेरे गुड निदी निश्या मुझे पता है सरीता आपके बारे में बहुत बढ़िया कोई बात नहीं निश्या खान सोचो बिल्कुल जल्दवाजी नहीं है गुरुजी भी घर का मैं भी आप भी खूब लंबा पड़ेंगे खूब लंबा पड़ेंगे ठीक है पड़ो आप मैं आगे से अट रहा हूं मैं आगे से अट रहा हूं अपने आपको अटा रहा हूं आगे से क्योंकि आपको इंगलीज वाले नहीं दीख रहा हूंगे चलिए है क्झा आपको मैं आपको है आप लोगों ने 24 में जो आंसर दिया है साती वो डी आंसर दिया है अधिक्तर लोगों प्रिया पांडे वे बीटा आपका नाम ले दिया है बिल्गुल चिंता मत करो D D answer मैं आपको यहां पर दे रहा हूं, D answer यहां पर correct answer है, अब मैं आपको D answer का समझाऊंगा, अब मैं इसको समझाऊंगा, लेकिन समझाने से पहले, समझाने से पहले मैं एक समझाना, एक बात और समझाना चाता हूं, देखो मैं भी आप लोगों की तरह गाओं दिहात का रहने वाला हूं, वो अलग बात है कि मैनत करके आगे बढ़कर दिली देश की राजधानी तक पढ़ने लिखने पहुच गया, लेकिन एक बात मानता हूं कि मैं हर परस्तिती से वाकिफ हूं, गाओं कीव से, आप लोगों से, मैं एक आप लोगों से कहना चाहूंगा कि, देखो यार अगर आ नहीं कर पाते, कहीं पर भी पढ़ने के आनकेडमी पर, कहीं ओफलाइन कोचिंग जोई नहीं कर पाते, तो कोई बात नहीं, एक काम करो आप, आप मैं से बहुत से लोग ऐसे होंगे, जो अभी भी उन्होंना अनकेडमी का डाउनलोड नहीं कर रखा होगा, मेरे कहने से 9-10 सेंबी क्या होगा सायद अनकेडमी के एप उसको डाउनलोड करो और मैं आप लोगों के फ्री पढ़ा रहा हूं मैं समझाओंगा कॉश्टन को लेकिन कुछ पहले यह बतला दूँ आप लोगों मैं अनकेडमी एप पर फ्री पढ़ाता हूं सुबह डेली दस बजे देख लो पढ़ लो एंटिय अनकेडमी एप पर डेली पेपर वन फ्री किलास सुबह दस बजे होती है मेरी सुबह के दस बजे प्राते सुबह दस बजे होती है रोज और सबी किलास को अनलॉक करने के लिए पहले दिन आपको लोके सिलिवन कॉड लगाना होगा और सब किलास मेरी फ्री ओपन हो जाएगी है ना अभी पढ़ाऊंगा आगे बढ़ूंगा तो आप ना यह है मैं यह मैं हूँ साथ हूँ स्टूडेंट को जोईन करना है हर किशी को टेलिग्राम जोईन करना है यह लगालो हूँ अमरत आपके लिए यह एक telegram ऐसा है जो मुझसे और आपको जोड़ता है इस Telegram चैलो सोग जोड़ता है का एक class बेटा 60 मिनिट का ही होता है 60 मिनिट तो उपहलो देखो कम से कम 60 मिनिट तो देखो बाबा अब आपको 24 गंटे तोड़़ाना देखना है एक class देख लो मेरी बस बहुत है, एक क्लास देख लो मेरी, क्या देख कर देख, चलो, अब मैं आपको 24 वे नंबर का कॉशन समझा देता हूँ, और 24 वे में D क्या है, और नसर में D क्यों है, इस चीज़ को समझा, देखो मैं आपसे एक बात बतला दूँगी, ऐसा कॉशन अगर आपके सामने आता है, कारिय साला का मतलब भी नहीं आता, संगोश्टी का मतलब आता है कि आपको संगोश्टी, होते हैं संगोश्टी का मतलब आता है आपको, यहां पर सात्यों को एक ऐसे विंदू को डूणना है, जो हमको आता हो, अब मैं आपको सभी चीजों को समझा देता हूँ, कि सोध प्रबंद किसे कहते हैं और लगू सोध किसे कहते हैं जैसे यह मेरे सामने पीएच डी की थीसिस है इदर देखें गाइच यह क्या है मेरी पीएच डी की थीसिस है इस यह क्या है सोध प्रबंद इसको कहते हैं सोध प्रबंद यह पीएच डी की थीसिस होती है ना उसको क के ठीसिस होता है उसको कहते है सोध प्रबंद आपके मन में दो सोध प्रबंद क्या होता है अगर नहीं आ रहा है तो अवाँ लगूसोध प्रबंद का मतलब होता साथ यो लगूसोध प्रबंद का मतलब होता है एउ Scottish hari है आख आफ इस ए वी यह जो चोटा सा उसको लगूसौध प्रबंद केहते में पहज़ी वाले को लगूसौध प्रबंद केहते हैं उसके बाद में आता है रिसर्च पेपर इसके बाद में आता है सोध पत्र यानि कि रिसर्च पेपर किसे कहते हैं रिसर्च पेपर क्या होता है क्या होता है रिसर्च पेपर का मतलब यह होता है कि यह मेरा पीएशडी का थीसिस है गाइस यह क्या है मेरा पीएशडी का थीसिस है और इस पीएशडी क मैं से, इससे मिलता दुलता ही, मैंने कुछ लिख वाकर पब्लिक करवा दिया, सोध प्रबंध, इससे कहते है, resource paper, आपने देखा होगा, जब भी आप PhD करते हैं, जब बी आप PhD करते हैं, तब आपने देखा होगा, कारियसाला का मतलब होता है कि मतलब को ऐसी चीज जो नई आई हो मार्केट में उसके बारे में आपको समझाना कारियसाला और संगोष्टी दोनों एक जैसे हैं पर दोनों अलग-अलग हैं इस चीज को समझो कारियसाला का मतलब क्या होता है ये मालो कोई हौल है बहुत बड़ा जैसे आपने थोड़े दिन देखा होगा कि हमारे देश में जी एश्टी लागू किया गया था गुड्स एंड सर्विस टैक्स लागू किया था जी एश्टी जैसे जी एश्टी मार्केट में आया दितने भी छोटे दुकानदार हैं कस्बों में गावं में वो इनके बारे में जी एश्टी के बारे में कुछ जानते नहीं थी और सब लोग परिशान थे जी एश्टी कैसे अपलाई करें क्या कर बहुत जढ़ा दिक्क्यतारी थी तो उन्होंने क्या किया उन्होंने साथ भार्त सरकार ने क्या किया भारत सरकार ने अधर सका लोगा समझाती और यंद्nea करते के यह जो हुआ करती थी साथ यो साथ आठ दिन की हुआ करती थी संगोष्टी यहाँ पर साथ यो वक्ता यह होते हैं और स्रोता यह होते हैं यह कभी भी वक्ता नहीं होते हैं यह बोलते हैं यह सुनते हैं इसे कहते हैं वर्क सौप ठीक इसी से मिलता जुलता ही है संगोष्टी तो अलग है वैसे तो, लेकिन संगोष्टी का मतलब भी अब आपको मैं समझा देता हूँ, कि क्या है संगोष्टी का मतलब, संगोष्टी का मतलब होता है साथ यो सीमिनार, सीमिनार किसी विशे पर बेस्ट होता है, विशे के कुछ उप विशे भी होते हैं, यहाँ पर विश विद्धायले का ये campus है और यहाँ पर कोई seminar हुआ है तो आपने देखा होगा कि यहाँ पर कुछ guest लोग बैटे रहते हैं और यहाँ पर कुछ आप लोग बैठे रहते हैं लेकिन आप लोग भी यहाँ कर जाकर बाशन दे सकते हैं यहां आप लोग भी जाकर यहां पर बाशन दे सकते हैं यानि एक विशे को आप डीप एनलाईस यहां पर किया जाता है उमीद है आप लोगों ने इमानदारी से अपने आप पर इमानदारी बरती होगी तो मुझे भरोसा है कि आप लोगों ने इमानदारी से सोध प्रबंद किसे कहते हैं ये भी सीख लिया है सोध पत्र किसे कहते हैं ये भी सीख लिया है लगु सोध किसे कहते हैं ये भी सीख लिया है कारिय साला किसे कहते हैं ये भी सीख लिया है और संगोष्टी किसे कहते हैं ये भी सीख लिया है क्या ये बात आपको सच में समझ आ गई है गाईज क्या आपको ये बात सच में समझ आ गई है तो एक बात कम उससे वादा करो सुबह दस बजे वाली फ्री किलास में पढ़ने आया करो रोज अनकेडमी एपर एक गंटे का किलास होता है मेरा दस बजे से ग्यारे बजे तक डेली आया करो आप लोग खुद से प्रण करो कि सर हमको जहां ले जाएंगे साथ साथ चलना है और एक दिन सर जियारेफ करवाएंगे PHD करवाएंगे खुद की तरह और Professor बनाएंगे खुद की तरह अगर मैं कर सकता हूं तो आप भी कर सकते हो मेरे कोई सीङघ नहीं उग्रेया लग से जी सीङघ लग रहे हूं आप भी कर सकते हूं मुझसे भैतर कर सकते हूं अगर मैं MA के साथ जो आप क्यों नहीं कर सकते आप भी कर सकते वह रते वो के तो कितने हैं गुरू मुहामोय पंत दिखावा बस आपको गुरू जी के बताएवे रास्ते पर चलना है वसा का आपको डेली आगे आना है सुबह आया करो फ्री क्लास है दस से ग्यार अटेंड किया करें और रात को यूटूब पर अटंड किया गरो रात को दस बजे कर दोनों का इतने अपने कामसे निप्रत हो जाए काना बनाने के से बच्चों को सुलाकर एकदम मतलब फ्री हो जाए 11 10 से 11 वज़ तक और सुबह भी मैंने 10 बज़े इसलिए टाइम रखा है ताकि जितने भी घ्रैनिया हैं हमारी दोस्त जो घर में खाना वाना बनाती है घर का काम समालती है वो सब भी फ्री हो जाए इसलिए मैंने उनको टाइम ऐसा रखा ह 10-10 बज़े अरे बापरे सरीता क्या बात है सरीता बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया साथी हो तो मैंने उम्मीद है इन सब चीजों को आपको अच्छी तरीके से एक्स्प्लेइन आपर कर दिया है ठीक है आगे बढ़ते हैं ललन टॉप यहां पर भी लग रहा था कॉशन नम्मर अठ्राव 2018 में कॉशन पेपर पूछा गया हमसे पढ़िये पढ़िये गाई ध्यान से पढ़िये ध्यान से अकेले हैं तो क्या गम है कि मेरे साथ इतने सारे दोस्त है लाइक नहीं किये वीडियो जभी आप लोगों ने अरे वीडियो को लाइक कर दो यार देख यह मैं बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है यह बात वीडियो को लाइक कर दो यार आप वीडियो को लाइक नहीं करते हो या अच्छी बात नहीं इतना बुरा पड़ा रहा हूं क्या जो लाइक नहीं किया इतना बुरा पड़ा रहा हूं क्या जिसमी दोस्तों ने सोथ प्रवेंश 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 इसका सई आंशर है सात्यों भी इसका सई आंशर है सात्यों भी ठीक है आप मेंसे अधिकांस लोगों ने देखो अपना सोध प्रवंद लिखते समय एक विध्यारती सोधारती सांक की यहां पर होते है के सात्यों जो स्टेटिक्स की जो चीजें होते हैं जो डेटा वाली चीजें तकनीकों के अन्य प्रयोग का कर्णाधार करतादार नहीं बताता है निमली तुमें उत्तम उधारण माना जाएगा रह यार कि अ कि आगे बढ़ते हैं और चीजों को समझते हैं कि चले कॉसर नमर 27 का अनसर दो सर आप देर से क्यों भेजते हैं लिंक के मैंने यार लिंक तो पहले भेज दिया था साथ वाइटी चैनल पर तो अच्छा वो डॉक्टर लॉकेश वाली पर लेट भेजा था अच्छा यह अभी भेज आया और रे रे कोई बात नहीं चलो अगर कोई मेरी क्लासेज में जुनना चाहता है कि मेरी बैच की फीस कितनी है तो मैं आप यहां आपको बतला देता हूं पहले इस कॉश्चन को करो आप 27 में बी आंसर है कैसे आंसर है इसका यह देखो आप बी आंसर वेरी कुट है ओक्ट चलिए मैं आपको समझा देता हूं कितनी फीस लगती है हमारे यहां पर मैं आपको समझा देता हूं यह है सात्य फीस का चार्ट जिसमें आपको पेपर वन और पेपर टू दोनों कंप्लीट करवाए जाते हमको अमरी तरफ से कर पाओगे बिल्कुल जो जोचना यादा हो इस टेलीग्राम चैनल के माद्दम से आप मुझसे संपर कर सकते हैं सारी कलास कब तक चलेगी आप कब तक चाते हैं यह बताओ आप लोग कब तक चाते हैं के क्लास चल जाए कब तक चाते हैं आप लोग सवा गंटे से चल गई चल रही है आप कब तक चाहते हैं चलना ट्वेंटी एट का सई आनसर देना है गाईज सोच समझ कर आनसर दो रोईत ऐसे कुछ भी मत दे दो यह कौशन में आपको समझाओंगा क्योंकि मुझे पता है आप लोग तुक्के मार रहे हों आपने इस कौशन को समझाई नहीं है हमने इस कौशन में यह कहा है इस कानसर दी है हमने इस कौशन में यह कहा है कि आपको गुणातमक सोध को क्या है अब एक बात बताओ कि मान लो आप ऐसे अबर बहुत सारे दोस्त हैं, जैसे अर्चना है, प्रियंका है, पिंकी है, प्रिया है, में बहुत सारे लोग हैं, अब हमको इनके गुणों के बारे में पता लगाना है, तो हमको क्या करना है कुछ चीज़े चिन्नित करनी पड़ेगे अब देखो सबसे पहली बात मान लो ये classroom है समझो आप देखो logic समझो मेरी class में सिर्फ logic चलता है कि मान लो ये कोई classroom है इधर देखो ये कोई classroom है और इस class में आगे की side लड़कियां बैठी हुई है फिर कुछ लड़के बैठे हुए है और फिर पीछे की side कुछ लड़के बैठे हुए है फिर यहां पर कुछ बैठे हुए है पर पीछे की side दिवार पर पीट लगा लगा कर बैठे है ये दादे दिवार पर पीट लगा कर ये लोग बैठे है तो गुरु मास्टर जी ने इनक को चिन्नित कर रखा है कि यह लोग सब बदमास लोग क्या हैmmин गुरूजी यंक्तित कर रखा है यह Пर इन के गुल्डों के आधार पे वे और कार्य बसब सबसे पहला बैus ने जातिया विग्ञान व्रच यह अगर ललन टॉप लगाँ है तो एक सेक्रिंड माः क्वेशन कर दोँगा सबसे पहले क्रियात्म विधी क्रियात्म कार्योत्तर विधी मैं थोड़ देर पहले बताई थे ऐसा कोई विधी जो कारिया होने के बाद एपनाई कि या जाता हूं ऑगारीय होने के बाद का मतलब जानते निर्जाति विग्ञान कि कितने लोग कि यह तो कि छटके मुझा पर मैं शारा हूँ सबको समझा दूंप आपको सारे उप्सिनों को निर्जाति का मतलब कि लिक्वाग अभी बात बता हूँ जब आप इनका आर्थी नहीं जानती हो तो आप caution करोगे कैसे और एक्जामनर आपको यहीं गुमाता है निर्जाति यह लिख देगा और आपको कोछ समझ नहीं लगेगा निर्जाति विज्ञान का मतलब समझा हूँ आप लोगों के बीच में जाकर सोद करना निर्जाति विज्ञान है फिर से नायक नायका का एक्जामपल दे दो और ये बापरे अब आपको जब देखो इन शब्दों को अगर आप नहीं समझोगे तब तक बात नहीं बनेगी निर्जातिय का मतलब यह होता है कि जिसमें किसी की अलग पहचान हो जैसे कि यह मालोब भीड का इलिए भीड यह है बहुत ज़्याद भीड है कई बार आपने यह नहीं देखा होगा साथियो जो नए नए नायक नाइका होते हैं अब आपको नायक नाइका को उधारन समझने हैं तो नायक नाइका के उधारन से ही समझो चलो आपने देखा होगा कि जो नए नए नायक नाईका बने हो अभी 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 ताजा ताजा जो बिलकुल गर्मा गरम अभी अभी ताजा जो बहुत अभी जश्ट जो नायक नाईका बने हैं आपने ये कहते वे देखा होगा नाईका को कि आप भीड में भी सबसे अलग लगत आपकी personality ना सबसे best नायक भी खेता होगा चाहे कितनी भी ते मेरी दोस्त है न वो फलानी डिकानी अमकानी उसे सबसे अच्छे लगते हो कोई भी दूर से ओती दिख जाते हो दूर से निर्जातिय का मतलब यही होता है समू में जिसकी अलग पैचान हो उसे निर्जातिय कहते हैं निर्जातिय सोध समू में जिसकी अलग पैचान हो उसको निर्जातिय कहते हैं कहते हैं ने कि यार इतनी भीड चल रही थी लेकिन आप मुझे दूर से दिग गए आपकी पर्सनल्टी अच्छी है क्या लंबे लंबे आपके केस हैं उंची कद काथी क्या पर्सनल्टी है आपकी मतलब तो ये है निरजातिय का मतलब जो आपको लग लोगों से अलग बनाए उसे कहते हैं निरजातिय हाँ ाजारों के बीच में ढूंड़ लो आपको टाई बेलकुल वोई है जर निरजातिय है तो गुणात मक्सूद अगर किसी व्यक्ति के अंदर गुण है तो निर्जातिय मानते हो इस बात को कि किसी कंदर गुण है तब ही तो उसको अलग से पहचान लिया जाता है अरे वो नहीं वह लंबे बाल वाला चोरा अरे वह नहीं बहुत गोरा चोरा अरे वह नहीं चोरा मैं किसी कलर वाली बात नहीं कर रहां मैं किसी स्किन टॉन की बात नहीं कर मैं कहने बताली के ज्या को martyr भूष्म से पेंचाल लिया जाए देखो अब आपको निर्जातीय जीवन में कभी नहीं बूलना है लिखो कभी नहीं बूलेंगे भ्यू कभी नहीं बूलेंगे बुल 5 साल रिसर्च पढ़ाया, मैंने 5 साल रिसर्च का हर एक वर्ड जानता हूं मैं 5 साल रिसर्च पढ़ने का मतलब है मैंने 5 साल तक रिसर्च पढ़ाया, PhD के द्वरान पका? very good आपको तो वोही नायक नायकाओं के उधारणी अच्छे लगते हैं बदमास हो गयों आप लोग भी इसके बाद में साथियों गुणात्मक सोध में सामिल होता है सांकेतिक अंतेक्रिया कि संकेतिक अंतेक्रिया का मतला संकेत अगर किसी व्यक्तिक अंदर गुणे ना तो अर्योला अरे वह वो ने यहां इनकिसी से इसके बाद कर और प्रायोग व्यक्ति को यह व्यक्ति आपर बिलकुल सही है दीरे दीरे मैं आपको इन सब को भी समझा दूँगा कारियोत्तर वीदी तो मैंने आप लोगों को समझा दी है निर्जातिय समझा दिया है और सांकेतिक समझा दिया है प्रियोगातम समझा दिया है विवनात्मक समझा दूँगा और वृतान समझा दूगा आगे कौशन आए बिल्कुल मौनिका मैंने कितने कितने उदारण दिये मैं मतलब यहां पर पहले उदारण मैंने यहां पर कितने चेंज कर दिये पता है आपको यह नायक नाई का तो सबसे उत्तम रूप है सबसे पहले मैं मित्र मैं सबसे पहले यूज किया करता था पुरुस मित्र पुरुस मित्र और महिला मित्र सबसे पहले ये यूज करता था उसके में नर मित्र और मादा मित्र अब बदलते बदलते नायक नाइका पर आया हूं और मुझे लगता है नायक और नाइका सबसे अच्छे उधारन के पात तमें मतलब सबसे उत्ता में नायक नायक उदारणों में यह तो लावली वागरा को सब पता है मेरे बारे में पुरानी किलार देख लूँ आप चलिए 20 राइन का अनसर देख से बढ़िए रात को दस बजे किलास है जार पिछले कितने गंटे से कलास सल रही है हमारी जार यह ऐर गंटे से कलास सल रही है तापणी तो लाइक ने किया वीडियो आप लोगं आभी भहसों लोग वो लाइक Island किया साइ आनश्रलै साथ्यों C, प्रियोग आत्मक सोध, समझो कैसे, किसी प्रकार के सोध के लिए, क्रिया सूचक शब्ध, क्रिया सूचक शब्ध नियंत्रन हेर फिर करना और अुलोकन सर्वाधिक् प्रासंगिक है किस प्रकार के सोध के लिए क्रिया सुचक शाब्द नियंतं हेर फिर करना और अव chairsरवादिक सॉर्व प्रासंग्षिंस वह है साथियों प्रियोग आत्मक्सॉद हम नइ नई चीजों में प्रियोग करेंगे तो हम चीजों को बदलेंगे, तब ही सातियों सारी चीजों हम कर पाएंगे क्या बात हो गई? ग्रेट ने ने स्वीटी कोई खोई खोई नहीं रही रही है, स्वीटी सही है, अभी कहागी गुरु जी का थोड़ा सा इसाब बिगड रहा है अभी मैं थोड़ा सा व्यष्ट हो गया हूं कई चीजों में, तो क्लास अभी थोड़ी सी उपर नीचे चल रही है, एक तो प्लस क्लास भी थोड़ी उपर नीचे हो गई थी, और इसलिए थोड़ा सा मामला भी ऐसे हो रहा है, पर अब हम सब चीज पट्री पर ले आएंगे, कि आपको दुबारा कहीं पढ़ने के आप सकता ना पढ़ें, ऐसा पढ़ाता हूं हमेस्या कि आपको दुबारा कहीं पढ़ने की जर्रोत ना पढ़ें, कौशन नमबर 30 करो आप, मैं सारे शब्द समझा दूँँ, चिंता मत करो, अनभवाद, विशेवस्तुनिष्टा, सुविवस्ता, गौपनि, ये सारे सब्द समझा दूँँ आपको, आपते इपर खुद की हिसाब से काम करो, क्या आपको, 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 ये डारे सmor Elliott, ये स समझा दूँँअ च्रूँड़ा। झाल झाल सोचो आप मैसे आधि कांच लोगों ने आपर D आंसर दिया है और जितने भी लोगों ने family दिराआए उन्होंने सबने सई दिया और स्वीटी ने आपर गलत कर दिया स्वीटी गलती नहीं है अचा अब छाए एक बात बताओ जितने भी प्लस के student इस class को देख रहे हैं आई रिपीट प्लस के student इतने भी class देख रहे हैं भाई मैंने research को पड़ा रख्था है मैंने plus में research को पड़ा रख्था है तुम जाकर तो देखो यार कमाल हो जाओगे तुम दो-पांच दिन में क्लासेट को जल्दी-जल्दी कंप्लीट कर लो और यह लगा लो आपको रिसर्च में एक्सपर्ट हो जाओ गया जाकर तो देखो एक बार फुल कॉंसेट वाली क्लास एक बार जाकर देखो एरे फोन और ओफ हो गया कि सभी आनसर डी अब मैं आपको एक एक शब्दों को समधा देता हूं में लो मोबाइल चार लगा देता हूं कि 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 अब मैं आपको समझा लेता हूं सारी चीजें सोद की वेढ़्ियानिक विदी की विशेष्ता है है हम चीजे को समझने की कॉस्स करों कि सोद है और उसकी वैज्ञानिक विदी योज्यानीक विदी आ एक होता है वैग्यानिक विदी एक होता है वैग्यानिक पद्धती होता है कितने लोग वैग्यानिक विदी और वैग्यानिक पद्धती को जानते हैं पहले इसको किलियर कर ले फिर आगे बढ़ेंगे step by step बोलो आप में से कितने लोग हैं जो विदी को जानते हैं पद्धती क इसका मतलब क्या होता है कि कोई भी कारी अगर हम कर रहे हैं कोई भी कारी अगर हम कर रहे हैं तो स्टेब बाई स्टेब वन बाई वन तथ्यों राकड़ों के आधार पर मौलिक कारिय किया जा रहा हो उसको कहते हैं वैग्यानिक पद्र जैसे कि मान लो कि मैं क्या हूं एक टीचर मैंने एक चीज लगा रहा कि मैं सुबह दस बजे अन अकेडमी एप पर रोज पढ़ाता हू पेपर वन पढ़ाता हूं और पूरा सिलेब चैप्टर वन चैप्टर टू चैप्टर थी चैप्टर पूर इस तरीके से पढ़ाता हूं तो ये तरीका भी वैग्यानिक विदी में आता है क्या आता है इस तरीके को भी वैग्यानिक विदी कहते हैं क्या कहते हैं इसको अब यहां पर सबसे पहले बात है अनभव वाथ, experience वाथ, अनभव वाथ, देखो किसी भी कारिये को अगर हम वैग्यनिक पत्ति से कर रहे हैं तो अगर हमारे पास अनभव है, experience है ताम उसको बहतर तरीके से कर पाऊगे, जैसे कि मानलो कि मुझे पिछले 9 साल से पढ़ा रहा हूं, मैं 9 साल का मुझे अनभव है पढ़ाने का, कितने का, 9 साल का, कैसे कैसे अनभव है 9 साल का मुझे, यह समझा देता हूं, 8-9 साल का अनभव है मुझे, वो कैसे कैसे है, देखो, आने के 3 साल से तो मैंने अकेडमी प पढ़ाया था लग अलग तरीके से तो ऐसे करके मुझे 8-9 साल का एक्स्पिरेंस है अनुभाव क्या है चीजों को भैत्री देता है अधिक से अधिक ज्यान तो एक तो अनुभावाद होना जरूरी है एक वस्तुनिष्ट ने अब्जेक्टिविटी वस्तुनिष्ट का मतलब क्या होता है अब्जेक्टिविटी जिसमें वन बाई वन ये चीज ये चीज ये चीज अब्जेक्टिविटी होना जरूरी होता है और सुविवश्तित का मतलब क्या होता है कोई भी काम है जिसको वैल और्गनाइज तरीके से कर रखा हो वैज्यानिक विद्धी में क्या होता है experience चाहिए objectivity चाहिए स्विवर्ष्थित होना चाहिए इसके अलावा गोप निये और सुरक्षित नहीं इसके भविस सूचक यानि ऐसा कोई काम हो वैज्यानिक विद्धी से भविस में वो काम आए और इसी के लिए answer D है और साथियो सोद गोप निये रखने की जरूत निये सारे सोद सब के सामने है जितने भी लोगों ने सोद किया है डार्विन का सिद्धान ते हर कोई सोद सामने है सब के सोद कोई छिपा कर रखने की चीज यहाँ पर नहीं है तो ये थी सातियों हमारा ये कॉशन तीसवे नमबर का अब मैं आप से पूछना चाता हूँ कि इस मैथर्ड से जिस मैथर्ड से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ एक एक शब्द में एक एक बिंदू समझा समझा कर आगे बढ़ रहा हूँ क्या आप चाते हो कि इसी तरीके से हमको वेश्ट समझ लग रहा है क्या आप चाते हो इसी तरीके से पढ़ना मुझ से बताएए सब लोग कोमेंट्स करो मैं इन को क्यों समझा रहा हूँ मैं सोचना हूँ एक रजिस्टर मनवालू हूँ आप लोगों से कि मैं आपको सारे यार्थ लिखा सकूं वैज्यनिक विदिक क्या होती है अन्भवाध क्या होता है वर्प्न निष्टत होती है सुवश्डत क्या होती है एक रजिस्टर बनवाने की मैं सोच रहा हूं एक कैसा करना एक कॉपी लिया ना मार्केट से नई सी खरीद के अगर आपके पास हो ना कोई घर पर पर नई सी लखना नई लिखने में लिखने में पढ़ने में बड़ा मज़ा आता है नई लिखने में अच्छी होनी चाहिए उसमां बनाना सुरू करते हैं डैली कैसे चीज बनाना सुरू कर देते हैं और जितने में लोगों के मनमा यह है कि सर यूटूब पर क्लास कब होती है यूटूब पर क्लास होती है बेटा सुबह रात को दस बज़े माप करना रात दस बज़े क्लास होती है यूटूब पर यह देखो, डेली वाइटी, क्लास, सेज, 10 पी-म, मेरी जो क्लास होती है, इसी यूट्यूब चैनल पर, रात को 10 बजे होती है, सही है, टाइम नॉट कर लो सब के सब, मंडे टू, सटर डे, संडे का ओफ रख लेता हूँ मैं, यह नॉट कर लो आप इस चीज़ को, पर रात में मैंने जान बुज कर टाइम रखा है, ताकि आप लोगों को समय मिल सके, रात को 10 बजे आपको यहां पर आना है,